Hello everyone and welcome to only IAS. ये वीडियो Environment के सभी बेसिक टॉपिक्स को उनके डेफिनेशंस के साथ, एग्जांपल्स के साथ रिलेट करता है। वैसे तो ये कोर्स हमारे TEJAS prelims crash course 2022 का पार्ट है, बट आप इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देख सकते हैं। Environment की कई सारी जानकारी आपको यहाँ पर एक क्रिस्प फॉर्मेट में मिल जाएगी। जिनको नहीं पता है कि तेजस क्या है, तेजस हमारा एक प्रीलिम्स Crash Course इनिशिएटिव है जिसके अंदर हम लोग ना केवल स्टैटिक बल्कि करंट अफेयर्स के भी सभी वीडियोस को कवर करते हैं। एट द सेम टाइम आपको इसमें रेगुलर बेसिस पर टेस्ट प्रोवाइड किया जाता है और आपको फुल लेंथ टेस्ट भी मिलेंगे इसमें, और एट द सेम टाइम आपको csat का पूरा मॉड्यूल इसमें फ्री इंक्लूड कर दिया गया है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस प्रोग्राम के लिए तो आप D P P dot only I S dot in पर हमें विजिट कर सकते हैं, या तो आप हमें मेल कर सकते हैं info at the rate only I S dot com पर, या फिर हमें इस नंबर पर डायरेक्ट कॉल भी कर सकते हैं। तो चलिए लेक्चर की शुरुआत करते हैं।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का OnlyIAS में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इकोलॉजी Environment की। देखिए, जैसा कि आप जानते हैं कि सभी सब्जेक्ट को शुरू करने से पहले आपको उसके बारे में बेसिक कॉन्सेप्ट पता होने चाहिए। तो आज के इस लेक्चर में हम कोशिश करेंगे उन बेसिक कॉन्सेप्ट्स को डेवलप करने की, ताकि आने वाले लेक्चर्स में आपको जो चीज़ें समझाई जाएं वो आपको अच्छे से समझ आ सकें। आइए शुरुआत करते हैं और जानते हैं सबसे पहले कि Environment क्या होता है। देखिए, आपके सराउंडिंग में जो भी चीज़ें आपको दिख रही हैं या मिलती हैं वो सभी आपका Environment है, चाहे इसमें आप बात करें बायोटिक कंपोनेंट की या एबायोटिक कंपोनेंट की। अब जैसे आप एक कमरे में रहते हैं तो आपका रूममेट हुआ या आसपास मिलने वाले छोटे-मोटे इंसेक्ट्स जैसे कीड़ी हो सकती है, कॉकरोच हो सकता है, छिपकली हो सकता है, तो ये सभी आपके Environment का पार्ट है। उसके अलावा यहाँ पे एबायोटिक फैक्टर्स भी बहुत सारे मिलते हैं, जैसे आपकी किताबें हो गई, टेबल हो गया, आपका लैपटॉप, आपका फोन, और उसके अलावा आपके आसपास मिलने वाली हवा और टेम्परेचर, ये सभी आपके एबायोटिक फैक्टर हो गए। अब ये जो बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर हैं ये कहीं ना कहीं आपको इन्फ्लुएंस भी करते हैं। अब आप जमीन पे क्यों नहीं सोते? अब इसके पीछे कोई तो कारण होगा ना। कारण दो हो सकते हैं यहाँ पे। जैसे अगर बात करें गर्मियों की तो यहाँ पे इंसेक्ट्स मिलने के चांसेस ज्यादा हैं, जिसकी वजह से कोई इंफेक्शन हो सकता है और इसी कारण से आप बेड पे सोते हैं। उसके अलावा सर्दियों में हम नीचे क्यों नहीं सोते? अब सर्दियों में तो इंसेक्ट्स नहीं होते ना इतने। अब सर्दियों में जो आपका टेम्परेचर है फ्लोर का वो काफी ज्यादा ठंडा होता है और इसकी वजह से आपको ठंड लग सकती है। तो ये भी एक कारण है जिसकी वजह से आप फ्लोर पे नहीं सोते। तो कहीं ना कहीं अगर हम बात करें एक Environment की तो इसमें बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर दोनों ही होते हैं और वो आपको इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। तो एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के आसपास मिलने वाले सभी तरह के कंपोनेंट, चाहे वो बायोटिक हो या एबायोटिक, उसे हम क्या कह देते हैं? Environment कह देते हैं।
अब अगली टर्म जो हमें समझनी है वो है इकोलॉजी। बट इसे समझने से पहले आइए समझते हैं कि बायोस्फीयर क्या होता है। देखिए, बात की जाए बायोस्फीयर की तो ये तीन चीजों से बना हुआ है। आपने ज्योग्राफी में ये तीनों स्फीयर के बारे में सुना होगा। पहला है आपका लिथोस्फीयर, दूसरा हाइड्रोस्फीयर और तीसरा आपका एटमॉस्फेयर। अब जहां पे आपको लैंड वाला पार्ट मिलता है, जमीन मिलती है, दैट इज लिथोस्फीयर। जहां पर आपको ओशन यानी पानी वाला हिस्सा मिलता है वो हो गया आपका हाइड्रोस्फीयर। और जहां पे आपको हवा मिलती है दैट इज योर एटमॉस्फेयर। अब जहां पे ये तीनों ही आपके स्फीयर मिलते हैं, इस नैरो पार्ट को हम क्या कह देते हैं, इस छोटे से पार्ट को हम कहते हैं बायोस्फीयर। और ये इकलौता ऐसा पार्ट है आपकी अर्थ पे जहां पे लाइफ पॉसिबल हो सकती है। क्या आपको बायोस्फीयर अर्थ के सरफेस से एक किलोमीटर नीचे तक मिलती है? अब एक किलोमीटर अगर आप एक गड्ढा खोद दें तो उसके बाद आपको इंसेक्ट्स मिलने भी बहुत कम हो जाते हैं। तो कहीं ना कहीं वहां पे आपका बायोस्फीयर एग्जिस्ट नहीं करता। बहुत कम केसेस है जहां पे ये एग्जिस्ट करता है, बट वो एक्सेप्शंस है। जैसे बेंथिक जोन्स हैं जहां पे आपको कीमोट्रॉप्स मिलते हैं, वहां पे आपको लाइफ मिल सकती है थोड़ी डीप में, बट वैसे नहीं मिलेगी। अब ये जो बेंथिक जोन है ये आपको कहां मिलता है? ओशंस में मिलता है। तो ये आपकी बात ओशन के केसेस में भी कारगर साबित होती है, बिकॉज यहां पे भी हमें लाइफ कुछ सर्टेन डेप्थ के बाद कम देखने को मिलती है। अब बात करें एटमॉस्फेयर की, तो एटमॉस्फेयर में भी हमें एक लिमिटेड एरिया में ही लाइफ की पॉसिबिलिटी दिखती है। अगर हम बात करें ईगल की या बाज की, ये काफी ऊंचाई तक उड़ते हैं, बट है तो ये इक्का दुक्का ही ब्रीड। उसके अलावा बहुत सी आपकी ब्रीड ऐसी हैं जो शायद एक किलोमीटर से ऊपर फ्लाई ना कर पाए। तो यहां पे आपको ये याद रखना है कि जहां पे आपके ये तीनों कंपोनेंट मिलते हैं सिर्फ वहीं पर ही आपकी लाइफ पॉसिबल हो सकती है। अब यहां पे आपको एक बात तो समझ में आ गई कि आपकी जो लाइफ की पॉसिबिलिटी है वो ना तो ज्यादा गहराई में हो सकती है, ना ज्यादा हाइट पे हो सकती है। अब ये जो आपका नैरो मार्जिन है ये पूरी अर्थ के इर्द गिर्द हमें देखने को मिलता है। अब अगर हमें बायोस्फीयर की स्टडी करनी हो तो इसके साइज की वजह से वो पॉसिबल नहीं हो पाता। तो यहां पे हम इसे छोटे-छोटे हिस्सों में तोड़ लेते हैं, और जब हम इसे छोटे-छोटे हिस्सों में तोड़ते हैं तो इसी को कहा जाता है आपका इकोसिस्टम। मतलब ये एक तरह के आपके बायोस्फीयर की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट है जो कि सिमिलर वे में परफॉर्म करती है जैसा कि आपका बायोस्फीयर करता है। अब यहां पे इनको स्टडी करना थोड़ा आसान हो जाता है। अब यहां पे हमें पता लग जाता है कि किस तरह से आपके लिविंग ऑर्गेनिजम्स एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं और वो किस तरह से अपने फिजिकल एनवायरनमेंट के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं।
तो यहां पे समझने लायक बात यह है कि जो आपका इकोसिस्टम है ना, वो रिप्रेजेंट करता है कि कैसे वेरियस ऑर्गेनिज्म एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हैं। बट अगर आपको ये स्टडी करना हो कि ये इंटरेक्शन होती कैसे है, कि किस पे पॉजिटिव असर होता है, किस पे नेगेटिव असर होता है, या कोई असर होता है अभी कि नहीं होता, तो इस चीज को या इस स्टडी को हम कह देते हैं इकोलॉजी। मतलब इकोलॉजी वो स्टडी है जहां पर हम ऑर्गेनिज्म की ऑर्गेनिज्म के साथ इंटरकनेक्शन को देखते हैं, मतलब किस तरह से वो एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हैं, पॉजिटिव वे में या नेगेटिव वे में, जैसा भी हो वो। उसके अलावा हम ये देखते हैं कि वो जो ऑर्गेनिज्म है आसपास के फिजिकल एनवायरनमेंट के साथ किस तरह से इंटरेक्ट करते हैं। अब यहां पे अगर मैं आपको कहूं कि ये जो इकोलॉजी है ये बेसिकली दो ग्रीक शब्दों से बना है, जहां पर पहला शब्द है आइकोस जिसका मतलब होता है होम, और दूसरा है लोगोस जिसका मतलब होता है स्टडी। मतलब इकोलॉजी आपकी एक स्टडी है घर की, और ये घर किसका है? लिविंग बीइंग्स का। तो यहां पे आपको ये याद रखना है कि अर्नस्ट हैकल ने ये टर्म कॉइन की थी, और आपको कमेंट बॉक्स में मुझे यह बताना है कि कौन से साल में ये टर्म कॉइन की गई थी अर्नस्ट हैकल के द्वारा। अब यहां पे आपको एनवायरनमेंट, इकोलॉजी, बायोस्फीयर और इकोसिस्टम के अंदर कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। देखिए, मैं आपको एक उदाहरण देता हूं। मान लीजिए एक ओशन है, तो ये ओशन अपने आप में भी एक इकोसिस्टम है। अब इसमें से मैं अगर एक बूंद निकाल लूं तो ये भी अपने आप में एक इकोसिस्टम है। उसके अलावा अगर बात की जाए एक फॉरेस्ट है, अगर उस फॉरेस्ट में हम बात करें तो वो एक इकोसिस्टम को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब वहां पर ही अगर हम बात करें एक ट्री की, उस ट्री पे बहुत सारे पक्षी रहते हैं, तो वो अपने आप में एक इकोसिस्टम हो सकता है। तो इकोसिस्टम बहुत छोटे रूप पे अगर देखें तो एक बूंद पानी के जितना भी हो सकता है, और अगर बड़े की बात करें तो ओशन जितना बड़ा भी हो सकता है। तो यहां पे आपको इस टर्म को मैं इसलिए समझाना चाहता हूं क्योंकि कई बार आपको ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं यूपीएससी में। तो अगर मैंने आपको मैक्सिमम और मिनिमम लिमिट बता दी है तो इसके इंटरमीडिएट अगर आपसे कुछ भी पूछा जाएगा, अगर मैं आपसे कहूं क्या एक तालाब एक इकोसिस्टम है, तो आप इसका आंसर यकीनन दे सकते हैं। तो यहां पे आपको समझाने का तात्पर्य यही है कि इस तरह का क्वेश्चन यूपीएससी ने पहले पूछा हुआ है, तो आपको पता होना चाहिए। आइए अब जानते हैं हैबिटेट क्या होता है। देखिए, आप सभी से मैं एक क्वेश्चन पूछता हूं कि आप कहां पर रहते हैं। जैसे मान लीजिए आप मुझे ये कहेंगे कि मैं house number so and so में इस शहर में रहता हूं और ये स्टेट है मेरी। अब ये आपका हो गया एड्रेस। तो अब लिविंग ऑर्गेनिजम्स का भी कोई एड्रेस होना चाहिए ना, जहां पर आप उन्हें पर्टिकुलरली फाइंड कर सके। अब मैं आपसे पूछूं कि टाइगर कहां मिलता है, तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कि टाइगर कहां मिल सकता है?
अब इस क्वेश्चन का आंसर आधी से ज्यादा जनता गलत देने वाली है। देखिए एक चीज बताइए मुझे, जो टाइगर है क्या आपको टैगा एरिया में मिलेगा, ये टुंड्रा एरिया में मिलेगा, या आपको ऐसी कोल्ड एरिया में मिलेगा जहां पे बहुत ज्यादा ठंड पड़ती हो? नहीं मिलेगा ना। अब मैं आपसे कहूं कि क्या टाइगर आपको डेजर्ट एरिया में मिलेगा जहां पर बहुत ज्यादा गर्मी पड़ती हो? तो यहां पे आप अमूमन ये कहेंगे कि सर ये ग्रासलैंड में मिलता है हमें, या थोड़े बहुत घने जंगलों में भी मिल सकता है। अब ज्यादा डेंस फॉरेस्ट होगा तो वहां पे ना आपको चीता मिलेगा ना आपको टाइगर। अब ऐसा कहने के पीछे कारण क्या है? देखिए जो आपके डेंस फॉरेस्ट होते हैं, जैसे हम बात करें अमेज़न फॉरेस्ट की, तो वहां पे जिस तरह के आपको ऑर्गेनिजम्स मिलेंगे ना, वो जनरली रेंगते होंगे, मतलब रेड़ते हुए से जाएंगे। जैसे सांप हो गया, आप देखिए कि उस साइड आपको पाइथन्स बहुत ज्यादा मिलेंगे, क्योंकि उन्हें मूवमेंट के लिए जगह ज्यादा नहीं चाहिए। बट अगर बात की जाए एक चीते की, तो चीते को खुला एरिया चाहिए जहां पर वो अपने शिकार के पीछे भागकर उसे पकड़े। अब मान लीजिए एक चीता है, वो रहता हो आपके अमेज़न फॉरेस्ट में, अब ये जंगल तो बहुत घने हैं, अब यहां पे वो अपने शिकार के पीछे भाग रहा हो और उसका सर जाके बजे पेड़ में, तो भैया उसकी तो यादाश्त गुम हो जाएगी। तो इस वजह से जहां पर भी आपको घने जंगल मिलते हैं तो जनरली जो ज्यादा भागने दौड़ने वाले एनिमल्स होंगे वो वहां पे आपको नहीं मिलेंगे। तो हैबिटेट से हमें यह पता लग सकता है कि कौन से जानवर वहां पर मिलते हैं, और उसके अलावा हमें यह भी पता लग सकता है कि किस तरह के प्लांट स्पीशीज वहां पे मिल सकते हैं। अब मान लीजिए अगर मैं आपसे कहूं कि भैया कॉनिफोरस फॉरेस्ट कहां पे मिलेंगे आपको, अब आप मुझे कहेंगे सर जहां पे ज्यादा ठंड मिलेगी। अब या तो ठंड मुझे हाई लैटिट्यूड पे मिलेंगी या हाई एल्टीट्यूड पे मिलेंगी, तो दोनों ही केसेस में हम ये देखते हैं कि हमें कॉनिफोरस फॉरेस्ट मिलते हैं। तो हैबिटेट आपका एक तरह से एड्रेस है किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म का। उसके अलावा एक और टर्म होती है इकोलॉजिकल निश। ये टर्म दी गई थी ग्रेनल्स के द्वारा 1917 में। अब ये एक तरह का माइक्रो हैबिटेट्स को रिप्रेजेंट करता है। मैं यहां पे आपको कहूंगा कि किस तरह का काम करती एक स्पीशीज, इस चीज को रिप्रेजेंट करता है आपका इकोलॉजिकल निश। दो ऑर्गेनिजम्स का कभी भी निश सेम नहीं हो सकता। मतलब एक जगह पे अगर दो ऑर्गेनिजम्स हैं, मान लीजिए आपको लॉयन और टाइगर एक ही जगह पे मिलने लगेंगे, तो उनका जो शिकार है, मतलब जो उनका फूड निश है वो सेम हो जाएगा, क्योंकि वो दोनों ही टॉप प्रेडेटर हैं। तो उस समय पे उन दोनों के बीच में दिखेगा कंपटीशन। अब अगर उन दोनों के बीच में फूड को लेकर कंपटीशन होगा तो वो तब तक चलेगा जब तक एक पॉपुलेशन आपकी डिस्प्लेस ना हो जाए। तो यहां पे आपको याद रखना है कि इकोलॉजिकल निश आपकी जॉब को रिप्रेजेंट करता है। अब ये फूड का निश भी हो सकता है, हैबिटेट का भी हो सकता है, ठीक है, रिप्रोडक्शन का निश भी हो सकता है। तो ये आपकी एक पर्टिकुलर हैबिटेट में या आप कह सकते हैं कि इकोसिस्टम में आप किस तरह का फंक्शन या रोल परफॉर्म करते हैं उसको रिप्रेजेंट करता है। मतलब ट्रॉफिक लेवल में आपकी किस तरह की पोजीशन है या एनवायरमेंट में आपकी किस तरह की पोजीशन है, इस चीज को रिप्रेजेंट करता है आपका इकोलॉजिकल निश।
अब अगर आपको अभी भी ये चीज समझ में नहीं आई तो मैं आपको एक उदाहरण देता हूं। आप मुझे ये बताइए, आपको क्लाउडेड लेपर्ड कहां पर देखने को मिलते हैं? वो आपको हिमालय में देखने को मिलते हैं। तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि हिमालय इनका एक तरह का निश है, हैबिटेट निश? उसके अलावा जो आपके डंग बीटल होते हैं वो कहां पर मिलते हैं आपको? जहां पर आपको आसपास में काउ डंग मिलेगा वहां पर ही मिलेंगे। तो उनका जो फूड निश है या कह सकते हैं हैबिटेट निश है, वो कहां पे मिलेगा? जहां पर काउ डंग होगा। तो इसी तरह से अलग-अलग ऑर्गेनिज्म की अलग-अलग प्लेस है एक इकोसिस्टम में। अब मान लीजिए जब भी ऐसा होगा कि दो आपके ऑर्गेनिजम्स की सेम निश हो जाए तो उस केस में आपके बीच में होगा कंपटीशन। जैसे यूपीएससी की एक सीट है और आप सभी का निश सेम हो गया कि भैया मेरे को जॉब कौन सी चाहिए, यूपीएससी में मेरे को कलेक्टर लगना है, तो आप सभी के बीच में आपस में क्या हो गया, कंपटीशन। और जब तक दोनों में से एक को डिस्प्लेस ना कर दिया जाए, ऑल्दो ऐसा भी हो सकता है कि दोनों भी सिलेक्ट हो जाए क्योंकि जॉब की आपकी ये कह सकते हैं कि सीटें बहुत ज्यादा हैं, बट मान लीजिए अगर एक ही सीट है और आप दो बेस्ट फ्रेंड आपस में कॉम्पीट कर रहे हैं तो आपके बीच में क्या हो गया, कंपटीशन इसलिए आया क्योंकि आपका निश जो था वो सेम था। ऑल्दो ये बहुत ही क्रूड एग्जाम्पल है, इसका कोई भी रेलेवेंस नहीं है आपके इकोलॉजिकल निश से, बट एक तरह से आपको समझाने के लिए ये मैंने एग्जाम्पल यूज किया है ताकि आपको टॉपिक के बारे में क्लैरिटी रहे। अब यहां पे जब मैं आपसे ग्रासलैंड की बात कर रहा था तो वो एक ब्रॉड पर्सपेक्टिव है, बट एक चीज समझिए, जब आप फॉरेस्ट से ग्रासलैंड की तरफ भी शिफ्ट कर रहे हैं तो बीच में यहां पे भी आपको इकोटोन एरिया देखने को मिलेगा और यहां पे भी आपको स्पीशीज की वैरायटी कुछ ज्यादा मिलेगी। अब जब आपको किसी स्पीशीज की वैरायटी एक एरिया में ज्यादा मिलती है तो इसी को कहा जाता है एज इफेक्ट। अमूमन ऐसे एरिया में जब भी आप देखेंगे तो आपको बर्ड्स की स्पीशीज ज्यादा देखने को मिलेंगी। अब यहां पे क्या कारण है कि जो आपका इकोटोन वाला एरिया है यहां पे आपको बायोडाइवर्सिटी थोड़ी हाई मिलती है। अब इसके पीछे कारण ये है कि जो आपका इकोटोन वाला एरिया है ना, वहां पे फॉरेस्ट से भी, जैसे यहां पर इसकी बात करें तो फॉरेस्ट से भी कुछ जानवर आगे, कुछ ग्रासलैंड से आगे, तो यहां पर जो आपकी स्पीशीज है वो दोनों एरिया से यहां पर माइग्रेट कर सकते हैं, मतलब घूमते फिरते रह सकते हैं। और उसके अलावा यहां पर टोटली अनरिलेटेड पॉपुलेशन भी मिल सकती है जो आसपास के इलाकों में नहीं मिलती हो। अब फॉर एग्जाम्पल आपने मैंग्रोव्स तो देखे होंगे, मैंग्रोव्स आपका एक तरह का ट्रांजिशन जोन है between marine and terrestrial ecosystem. अब आपको सुंदरबन एरिया तो पता ही होगा, तो वहां पे मैंग्रोव एरिया में क्या आपको टाइगर मिलते हैं? बंगाल टाइगर बिल्कुल मिलते हैं। अब यहां पे जो आपका टाइगर है वो तो आपका टेरेस्ट्रियल एनिमल है, और वो आपको अगर सुंदरबन एरिया में मिल रहा है और उसके अलावा यहाँ पे बहुत सारी बर्ड स्पीसीज भी मिलती हैं, और पानी में मिलने वाली स्पीशीज भी मिलती है, तो कहीं ना कहीं ये एरिया आपका इकोटोन एरिया ही तो हुआ। अब भीतरकनिका नेशनल पार्क के बारे में आपने सुना होगा, वहां पे टाइगर भी मिलता है आपको, उसके आसपास के एरिया में सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल भी मिलते हैं। तो कहीं ना कहीं ये जो एरिया है जहां पे आपके दो इकोसिस्टम मर्ज करते हैं, इसी को कहा जाता है इकोटोन। अब यहां पे जब आपके स्पीशीज की डाइवर्सिटी ज्यादा मिलती है तो इसको क्या कह देते हैं हम, एज इफेक्ट। मतलब जो आपके एडजेसेंट इकोसिस्टम है दो, उनसे ज्यादा बायोडाइवर्सिटी आपको इस इलाके में मिलेगी। अब यहां पे जो आपका इलाका है ये चाहे आपके लैंड और वाटर के बीच में हो, फॉरेस्ट और ग्रासलैंड के बीच में हो। अब यहां पे आपको ऐसा भी देखने को मिल सकता है कि दोनों जो आसपास के एरिया हैं जैसे फॉरेस्ट और ग्रासलैंड, इन दोनों एरिया में से कुछ स्पीशीज आ गई या कुछ यूनिक स्पीशीज भी यहां पे मिल सकती हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है। और इन सभी स्पीशीज को हम क्या कह देंगे, एज स्पीशीज। अब इस तरह के इफेक्ट को हम क्या कह देते हैं, एज इफेक्ट, जहां पे हमें रिलेटिवली पॉपुलेशन किसी चीज की थोड़ी ज्यादा मिलती है। आइए अब समझते हैं सबसे पहले इकैड क्या होता है। देखिए ये जो टर्म है यहां पे हम बात करते हैं, जैसे आपको मैं एक नॉर्मल सा एग्जांपल देता हूं, आप समझ जाएंगे उससे, फिर उसके बाद इसकी टेक्निकल टर्म पे चलेंगे। देखिए मान लीजिए आपको कुछ दिन के लिए मैं कहता हूं कि आप कनाडा या अमेरिका रह लीजिए, मतलब पांच दस साल के लिए आप अमेरिका रहते हैं। अब जब आप अमेरिका रहते हैं तो आपको पता होगा कि वहां पे इतनी ज्यादा धूप नहीं निकलती, और खासकर अगर हम बात करें नॉर्दर्न अमेरिका की तो उस साइड आपको स्नोफॉल भी बहुत देखने को मिलता है। अब इसकी वजह से उन एरिया में ना तो इतना ज्यादा पोल्यूशन होता है, ना ज्यादा आपकी सनलाइट, तो आपकी बॉडी में जितनी भी टैन जमा हो रखी थी शायद वो कम हो जाए, मतलब आपके चेहरे में थोड़ा निखार आ जाएगा ना, रंग में फर्क आ जाएगा। दूसरे टाइम में मैं आपको कहता हूं, मान लीजिए एक पर्सन को मैं दूसरे पर्सन को ये कहता हूं कि आप चले जाइए इक्वेटर के पास। अब इक्वेटर के पास अगर कोई जाएगा तो वहां पे आपको किस तरह का एनवायरनमेंट मिलेगा, सन सारे टाइम रहेगा वहां पे, मतलब ज्यादातर वहां पे गर्मी रहेगी, सन मतलब बारह घंटे तो वहां पे रहेगा ही रहेगा, और उसके अलावा वहां पे आपको देखने को मिलेगी हाई ह्यूमिडिटी। अब इसकी वजह से जब सन आपका वहां पर बहुत ज्यादा देर तक चमक रहा है तो वहां पे आपको टैनिंग होगी। अब टैनिंग की वजह से आपका कलर क्या हो जाएगा, थोड़ा सा डार्क हो जाएगा। अब इसी तरह के चेंजेस जब आप किसी प्रजाति में देखते हैं, मान लीजिए दोनों के जो जेनेटिक स्टॉक था वो सेम था, मतलब एक तरह से एक ही स्पीशीज के थे, बट यहां पे आप देखते हैं कि उसके कुछ साइज में चेंज आ गया, शेप में चेंज आ गया, या नंबर ऑफ लीव्स में चेंज आ गया प्लांट की, तो इसे कह देते हैं हम इकैड। और ये जो चेंजेस होते हैं ये रिवर्सिबल होते हैं। अब ऐसा नहीं है कि ये चेंजेस हमेशा रिवर्सिबल ही होते हैं, कुछ केसेस में ये इरिवर्सिबल भी होते हैं। जैसे इकोटाइप के केस में आप ये देखते हैं कि जो चेंजेस आते हैं वो इरिवर्सिबल होते हैं, परमानेंट होते हैं। अब इसके लिए मैं आपको एक उदाहरण देता हूं, टेक्निकली तो ये साउंड एग्जाम्पल नहीं है, बट इससे आपको चीज के बारे में बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा।
देखिए, आप एक चीज समझिए कि आपकी ह्यूमन की कुछ स्पीशीज यहां पर अर्थ पे रहती है। अब इनमें से हम कुछ सिलेक्ट करते हैं पर्सन्स को, 100, 50, 200 जितने भी हों, और इन्हें हम मार्स के ऊपर सेटल कर देते हैं। अब मान लीजिए 10,000, 20,000 साल का बीच में गैप आ जाता है। अब इतने समय के बाद हो सकता है जीन्स में कुछ बदलाव आ जाए, और इस बारी जो बदलाव आएंगे वो क्या होंगे, फाइनल होंगे। अब ये जो दोनों ह्यूमन स्पीशीज थी, एक वो जो मार्स पे रह रही है और दूसरी वो जो अर्थ पे है, इन दोनों के बीच में अब जेनेटिक बहुत ज्यादा डिफरेंस आ जाएंगे, क्योंकि ये 10,000 20,000 साल बहुत बड़ा पीरियड होता है। अब जब इनके जीन्स में चेंजेस आ गए तो इसके बाद जो इनके आपस में जो चाहे मान लीजिए सेक्सुअल इंटरकोर्स भी होता है, तो उसके बाद भी हो सकता है कि फर्टिलिटी ना रहे, मतलब आगे ऑफस्प्रिंग होने की जो प्रोबेबिलिटी है वो बहुत कम हो जाएगी। तो यहां पे जो आपके चेंजेस हैं वो ज्यादा लंबे समय तक और परमानेंट रहने वाले हैं। तो इसी टाइप के चेंजेस को हम क्या कह देते हैं, इको टाइप। अब जानते हैं डीप इकोलॉजी क्या होता है। अब अर्थ पे जितने भी आपके लिविंग ऑर्गेनिजम्स रहते हैं, मतलब जितने भी लिविंग बींग्स हैं, अब इनकी आप वर्थ निकालने लगो कि क्या कीमत है इनकी या क्या हैसियत है इनकी, तो इसको कहते हैं हम डीप इकोलॉजी। अब यहां पे आपने ये नहीं देखना कि ह्यूमन के हिसाब से क्या इनकी जरूरत है या नीड है, आपने ये देखना है कि Environment के हिसाब से किस तरह की इनकी जरूरत है, मतलब कितने ये वैल्यूएबल है, इस चीज को कह देते हैं हम डीप इकोलॉजी। आइए इसके अलावा एक और टर्म को समझते हैं, इकोलॉजिकल इक्विवेलेंट। अब ये क्या होता है भला? अब आपने कैंगरू देखा है और आपने बिशन भी देखा होगा। देखिए जो कैंगरू है ये सेम आपका फंक्शन परफॉर्म करता है जो बिशन करता है नॉर्थ अमेरिका में। कैंगरू आपका ऑस्ट्रेलिया में मिलता है और बिशन आपका कहां मिलता है, नॉर्थ अमेरिका में। अब यहां पे जो इनका जो फंक्शन है वो सेम है, मतलब इनका जो निश है वो सेम है, बट ये जो ऑर्गेनिजम्स हैं ये दो अलग-अलग ज्योग्राफिकल रीजन में रहते हैं। तो इस तरह के जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिनका निश सेम हो और जो डिफरेंट ज्योग्राफिकल लोकेशन पे रहते हो, तो इन्हें क्या कह देते हैं हम, इकोलॉजिकल इक्विवेलेंट। अब यहां पे इक्विवेलेंट देखिए एक बराबर, तो यहां से ये टर्म मतलब इकोलॉजी में ये एक बराबर है, कुछ ऐसा कहना चाहती है ये टर्म। अब जैसे अगर आप टाइगर को देखें इंडिया में और वुल्फ को देखें अमेरिका में, तो दोनों का जो आप ये कह सकते हैं कि दोनों टॉप प्रेडेटर हैं, तो इनका भी कहीं ना कहीं निश जो है वो सेम हो सकता है। तो कुछ इस तरह के एग्जाम्पल आपको याद रखने हैं। आइए अब बात करते हैं करेक्टर डिस्प्लेसमेंट की। अब देखिए ये एक टर्म है जिससे हमें यह पता लगता है कि जो आपके एवोल्यूशनरी चेंजेस आ रहे हैं ना किसी स्पीशीज में, मान लीजिए दो सेम स्पीशीज थे, उनमें जो बदलाव आए हैं वो किस तरह के रहे हैं।
अब यहां पे आपने ये नहीं है कि दो अलग-अलग एनवायरनमेंट में ये स्पीशीज थी। देखिए ये रिलेटिवली दोनों सेम स्पीशीज हैं गायोस्पिजा की। अब यहां पे जो इसकी बीक है इसका डिजाइन देखिए यहां पर थर्ड इमेज में, और यहां पे इसकी बीक का जो डिजाइन है आप उसे देखिए, तो दोनों में आपको कुछ फर्क दिख रहा है। देखिए इनिशियली बस साइज का फर्क था छोटे बड़े का, अदरवाइज तो इनकी बीक जो थी वो सेम थी। बट यहां पे आप देखते हैं तो इसकी थोड़ी बीक छोटी हो गई और कम पैनी है एज कंपेयर टू यहां पे इस ऑर्गेनिज्म के। यहां पे आपको दिख रहा होगा कि बीक थोड़ी लंबी है और पैनी भी है। तो किस तरह के एनवायरमेंटल कंडीशन में, मतलब कौन से आपके नेचुरल सिलेक्शन के प्रोसेस ने यहां पर फेवर किया है, किस कैरेक्टरिस्टिक्स के डेवलपमेंट में, इस तरह के जब हम एवोल्यूशनरी चेंजेस को देखते हैं तो इसे कह देते हैं हम करेक्टर डिस्प्लेसमेंट। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स थी जो आपको जाननी जरूरी थी। आइए अब समझते हैं इकोलॉजी के हम स्ट्रक्चर को। सबसे पहले देखिए आपको सभी को पता होगा कि सबसे पहला जो बेसिक चीज होती है दैट इज इंडिविजुअल। अब ये जो इंडिविजुअल है इसको आप इस तरह से देख सकते हैं जैसे मैं हूं या आप हैं, हम एक इंडिविजुअल हैं। और जब हम हमसे मिलती जुलती प्रजातियों को एक साथ जोड़ लेते हैं, जैसे बहुत सारे इंसान एक साथ इकट्ठा हो जाएं, दैट इज पॉपुलेशन। अब यहां पे आपको यह याद रखना है कि जो पॉपुलेशन होती है वो सेम स्पीशीज की होनी चाहिए। अब आपको कैसे पता लगेगा कि ये सेम स्पीशीज की है भी या नहीं? अब इसके लिए एक छोटी सी चीज है जो आपको पता होनी चाहिए। अगर कोई दो इंडिविजुअल सेम स्पीशीज के हैं तो वहां पे आप देखेंगे कि इन दोनों के बीच में जो ऑफस्प्रिंग होंगे वो फर्टाइल होंगे। मतलब आप अगर कहें कि डोंकी और हॉर्स के बीच में जो बच्चा होता है दैट इज म्यूल। अब यहां पे आप देखेंगे कि जो म्यूल है इसके आगे बच्चे नहीं हो सकते, तो कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं कि डोंकी और हॉर्स एक सेम स्पीशीज के नहीं है। अब अगर म्यूल अपने ऑफस्प्रिंग आगे पैदा कर पाता तो कहीं ना कहीं ये दोनों ही फिर सेम स्पीशीज के हो सकते थे। बट यहां पे एक ये सिंगल डिफरेंशिएशन है जिससे आप इन दोनों को अलग कर सकते हैं। अब आपने टिग्लियन के बारे में सुना होगा, टाइगर प्लस लॉयन। अब कई बार ऐसा होता है कि इनके भी ऑफस्प्रिंग हो जाते हैं, हम मेटिंग क्रॉस मेटिंग करवा देते हैं, बट उस केसेस में भी जो इनके ऑफस्प्रिंग हैं वो फर्टाइल नहीं होते हैं, उनका जो बॉडी स्ट्रक्चर है वो इतना अच्छा मेंटेन नहीं हो पाता है। तो यहां पे आपको ये याद रखना है कि एक ही स्पीशीज के जब इंडिविजुअल इकट्ठे होते हैं तभी आपकी पॉपुलेशन बनेगी। अब जब अलग-अलग स्पीशीज की पॉपुलेशन आपकी एक जगह पे इकट्ठी होगी, मान लीजिए ये इंसानों की है, ये टाइगर की है, ये मान लीजिए डॉग्स की है, ये रैबिट्स की है और हिरन, जो भी आपको अलग-अलग पॉपुलेशन दिखती हो जंगल में या ऑल ओवर द अर्थ, जब हम इन्हें जोड़ लेते हैं, मान लीजिए ये एक ज्योग्राफिकल एरिया में ही लोकेटेड है, अब फॉर एग्जाम्पल आपने सुंदरबन एरिया तो देखा ही होगा। अब सुंदरबन एरिया में आपको टाइगर भी मिलते हैं, थोड़े बहुत इंसान भी मिल जाते हैं, फिश भी मिल जाती है। तो यहां पे इस एक पर्टिकुलर एरिया में जो अलग-अलग आपको पॉपुलेशन मिल रही है एक अलग-अलग स्पीशीज की, तो इसी को हम कह देते हैं कम्युनिटी। अब यहां पे आपको कम्युनिटी पता लग गया। अब कम्युनिटी जब हम एक बड़े लेवल पे देखते हैं, मान लीजिए ये हम कंसेंट्रिक सर्कल ड्रॉ कर रहे हैं, ये आपका इंडिविजुअल था, ये आपका पॉपुलेशन था, ये कम्युनिटी आया, तो इससे ऊपर आते हैं आपके इकोसिस्टम। अब इकोसिस्टम तो आपको पता ही है किस चीज को रिप्रेजेंट करते हैं। अब इकोसिस्टम के बाद आते हैं आपके बायोम्स। अब ये बायोम्स क्या होता है तो आपको समझाऊं मैं ये एक सिंपल टर्म में, तो आपके जैसे इकोसिस्टम है, ये छोटे-छोटे मान लीजिए इकोसिस्टम है, अब इन्हें हम एक सर्कल में रिप्रेजेंट करने लग जाते हैं। तो ये जो आपका सर्कल है ये रिप्रेजेंट करता है बायोम्स को। अब यहां पे आपके जो इकोसिस्टम है उनको क्लब करके हम एक बायोम में संजो देते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने टुंड्रा बायोम के बारे में सुना होगा, फॉरेस्ट बायोम के बारे में सुना होगा, ग्रासलैंड बायोम के बारे में सुना होगा और डेजर्ट बायोम के बारे में भी सुना ही होगा। अब यहां पे हम एग्जाम्पल ले लेते हैं एक फॉरेस्ट का। अब मान लीजिए एक फॉरेस्ट है, क्या उसमें से कोई रिवर पास कर सकती है? हाँ बिल्कुल करेगी। तो क्या रिवर अपने आप में एक इकोसिस्टम है? उसके अलावा हो सकता है कि कुछ एरिया में कुछ ऐसा पैच मिले जहां पर आपको ग्रासलैंड भी मिल जाए, वो भी अपने आप में एक इकोसिस्टम रहेगा। जहां पर आप ये देखते हैं कि बहुत सारी एनिमल स्पीशीज एक सिमिलर क्लाइमेट को एंजॉय कर रहे हैं, मतलब एक सिमिलर क्लाइमेट में रहते हैं, और ये बायोम आपकी एक बिगर यूनिट है एज कंपेयर टू इकोसिस्टम और कम्युनिटी। अब हो सकता है आपको असेंडिंग डिसेंडिंग में लगाना कभी अरेंज करना आ जाए यूपीएससी में, तो इस वजह से इस चीज को याद रखना। अब ये जो छोटे-छोटे बायोम्स है ना, मतलब यहां पे अगर हम वापस आ जाएं तो ये जैसे आपका इकोसिस्टम को रिप्रेजेंट कर रहा था ये आउटर सर्कल, तो इसके बाद ये बाहर वाला सर्कल क्या हो गया आपका बायोम, और इन सभी बायोम को अगर आप इकट्ठा कर दें तो डैट इज बायोस्फीयर। तो इस चीज को आप याद रखना। अब यहां पे मैं आपको बता दूं, जैसे बायोम्स है ना, एक हल्की सी आपको हिंट दे देता हूं। जैसे ये मान लीजिए वर्ल्ड है, ये इक्वेटर से लेके नॉर्थ पोल की तरफ हम जा रहे हैं, तो यहां पे आपको इक्वेटर के आसपास इक्वेटोरियल टाइप ऑफ क्लाइमेट मिलता है, तो ये अपने आप में एक बायोम है। फिर आपको वेस्ट साइड पे यहां पर डेजर्ट्स मिल जाते हैं, यहां पर आपको ट्रॉपिकल ग्रासलैंड, यहां पर आपको जैसे इंडियन टाइप ऑफ क्लाइमेट मिल जाता है। फिर उसके बाद यहां पे आपको टेम्परेट टाइप ऑफ क्लाइमेट मिलता है, यहां पर आपको चाइना टाइप ऑफ क्लाइमेट मिल जाता है। इसके बाद यहां पर अगर इस कोने की बात करें तो यहां पर आपको मेडिटेरियन टाइप ऑफ क्लाइमेट मिल जाता है। इससे ऊपर अगर आप फर्दर ऊपर चलते जाएंगे तो यहां पे आपको ब्रिटिश टाइप ऑफ क्लाइमेट मिल जाएगा, यहां पर लॉरेंशियन टाइप ऑफ क्लाइमेट मिलेगा, यहां पर सर्बिया टाइप ऑफ क्लाइमेट, और फिर टुंड्रा एंड टैगा। तो कुछ इस तरह के आपके बायोम्स हो सकते हैं अलग-अलग जगह पे, जिसके बारे में हम हो सकता है आने वाले लेक्चर में बात करें भी, और वैसे भी ये आपको थोड़ा बहुत तो टॉपिक ज्योग्राफी में भी टच कराया ही जाएगा। हो सकता है कि कल के लेक्चर में ही मैं इसे एक टॉपिक बना के पूरा डिस्कस कर दूं।
इनमें किस तरह के क्लाइमेटिक कंडीशन मिलती है, किस तरह का रेनफॉल, किस तरह की वेजिटेशन, इन सब के बारे में मैं आपको बताऊंगा, बट कल के लेक्चर की वेट कीजिए, उसमें हम इस बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। आइए अब जानते हैं कि आपका बायोलॉजिकल स्पेक्ट्रम क्या होता है। बायोलॉजिकल स्पेक्ट्रम आपको यह बताता है कि कितने नंबर्स आपको एक प्लांट के मिल रहे हैं पर्टिकुलर स्पीशीज के। मान लीजिए अलग-अलग टाइप के आपके प्लांट्स हैं, जैसे एरोफाइट्स हो गए, हाइग्रोफाइट्स हो गए, अलग-अलग वैरायटी के आपके प्लांट्स हैं। अब इनमें पर्टिकुलर वैरायटी के कितने प्लांट्स मिल रहे हैं उसे हम परसेंटेज में रिप्रेजेंट करते हैं, दैट इज बायोलॉजिकल स्पेक्ट्रम. इसके अलावा आइए समझ लेते हैं कि इकोलॉजिकल एफिशिएंसी क्या होती है। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि आपकी एफिशिएंसी क्या है तो आप मुझे क्या कहेंगे कि सर एक दिन में मैं 10 घंटे पढ़ता हूं। अब मैं कहूं कि भैया 10 घंटे तो आपकी एफिशिएंसी का नहीं पता लग रहा, आप मुझे यह बताइए कि आपने इस 10 घंटे में क्या किया है। तो आप मुझे बता सकते हैं कि सर मैंने एक टेस्ट दिया था, उसके अलावा मैंने मान लीजिए एक सिलेबस को, टॉपिक को रिवाइज किया था, या ऐसा कुछ मैंने परफॉर्म किया था वर्क, जैसे मान लीजिए आंसर राइटिंग की हो, एसे राइटिंग की हो। तो इससे हमें यह पता लग जाता है कि आप एक दिन में कितना काम कर रहे हैं। तो इससे मैं तो आपकी एफिशिएंसी नाप सकता हूं, बट क्या इकोलॉजी की भी हम एफिशिएंसी नाप सकते हैं? तो इसका जवाब है हाँ बिल्कुल। अब यहां पे आपको कुछ नहीं करना है, आपको यह देखना है कि किस तरह से आपकी एनर्जी ट्रांसफर होती है एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल में आपकी फूड चेन में। अमूमन ये लिंडेमन के 10% रूल को फॉलो करते हैं, बट ये आपका सेक्रोसेंट नहीं है। हो सकता है किसी एरिया में एफिशिएंसी ज्यादा बेटर मिल जाए तो वहां पर 35% भी हो सकती है, और हो सकता है किसी एरिया में एफिशिएंसी पुअर हो तो वहां पे 2% भी रह जाए। तो ये सेक्रोसेंट नहीं है 10%। बट हाँ, अगर यूपीएससी पर्सपेक्टिव से पूछें तो मैं आपको यही कहूंगा कि हाँ 10% आपको कह रहे हैं तो कह रहे हैं, ये आपकी एनसीईआरटी में लिखा हुआ है इसलिए कह रहे हैं। नाइन टेंथ क्लास की साइंस की एनसीईआरटी उठा लेना, उसमें ये 10% रूल दे रखा है। तो एनसीईआरटी से बढ़कर आपका कुछ नहीं है, ऑल्दो ये सेक्रोसेंट नहीं है, इस चीज को याद रखना। अब देखिए एक दो चीजें हम स्पीशीज के बारे में भी जान लेते हैं, जिससे हमें थोड़ी क्लैरिटी रहे कि अगर यूपीएससी किसी तरह के क्वेश्चन आपसे पूछते हैं इनके बारे में तो आपको पता रहे। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि की स्टोन स्पीशीज कौन सी होती हैं। मान लीजिए एक इकोसिस्टम है, उसमें कोई इंपॉर्टेंट एनिमल रहता हो तो उसके बारे में आपको जानना थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम ग्रासलैंड्स के बारे में बात करें तो यहां पे आपको टाइगर्स के बारे में क्यों जानना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि टाइगर एक की स्टोन स्पीशीज है जो कहीं ना कहीं एक एसेंशियल रोल प्ले करता है आपके इकोसिस्टम में। कहीं ना कहीं उसकी प्रोडक्टिविटी को इंश्योर करने का काम कौन करता है, ये टाइगर। तो इस तरह की जो आपकी कीस्टोन स्पीशीज हैं कई बार आपको न्यूज में सुनाई देती हैं, तो आपको पता होना चाहिए इनके बारे में।
दूसरी इंपॉर्टेंट स्पीशीज है आपकी इंडिकेटर स्पीशीज। ये आपकी कुछ इस तरह की स्पीशीज है जो इकोसिस्टम की हेल्थ के बारे में बताती है। जैसे लाइकन है, जहां भी आपको पोल्यूशन मिलेगा वहां पर यह आपको नहीं देखने को मिलती। जैसे बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रियल सिटीज होती हैं आपकी, जैसे लंदन हो गई या आप दिल्ली की बात करें, इन एरिया में आपको लाइकन बहुत कम देखने को मिलती है क्योंकि ये एटमॉस्फेयर में जितना ज्यादा पोल्यूशन होगा उतनी कम दिखाई देती हैं। तो कहीं ना कहीं आपके इकोसिस्टम की हेल्थ के बारे में ये बताते हैं। फॉर एग्जाम्पल अर्बन एरिया में अब फ्रॉग की पॉपुलेशन जो है वो आपकी कम होती जा रही है। अब ऐसा क्यों? क्योंकि ये क्वालिटी ऑफ वाटर को इंश्योर करते हैं। अब जहां भी आपको वाटर की क्वालिटी अच्छी मिलेगी वहां पर आपको फ्रॉग देखने को मिलते हैं, बट जहां भी आपके वाटर की क्वालिटी पुअर होती जाएगी वहां पे आपको फ्रॉग की पॉपुलेशन कम मिलने लगती है। आइए एक बार देख लेते हैं इकोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन में स्मॉलेस्ट से लार्जेस्ट तक कैसे बढ़ सकते हैं हम। अब यहां पे आपको याद रखना है कि सबसे पहली टर्म होती है आपकी इंडिविजुअल। अब ये इंडिविजुअल आपके जब एक साथ बहुत सारे इकट्ठे हो जाएं, मान लीजिए आप, आपके मम्मी पापा, भाई बहन, चाचा ताए सब इकट्ठे हो गए, तो डैट रिप्रेजेंट पॉपुलेशन। अब ये जो पॉपुलेशन है ये हमेशा सेम स्पीशीज की होती है। अब ये तो मैं आपको बता चुका हूं। अब पॉपुलेशन जब बहुत सारे स्पीशीज की इकट्ठी हो जाए, that is known as community. और इसके बाद आता है आपका इकोसिस्टम। इकोसिस्टम के बाद यहां पे एक बायोम वर्ड आपका मिसिंग है और लास्ट में आ जाता है आपका बायोस्फीयर। उसके अलावा अगर बात की जाए what is the difference between flora and vegetation, तो धरती पर किसी भी तरह के आपके पेड़ मिलते हैं, दैट इज वेजिटेशन। बट एक पर्टिकुलर एरिया में जिस तरह की आपके प्लांट्स मिलते हैं दैट इज फ्लोरा। मतलब अगर मैं बात करूं अर्थ पे आपको अलग-अलग टाइप के प्लांट्स मिल सकते हैं, तो वो सभी आपके किसमें आ गए, वेजिटेशन में। बट अगर मैं पर्टिकुलरली बात कर रहा हूं आपसे वेस्टर्न घाट की, तो वहां पे ट्री पॉपुलेशन आपकी फ्लोरा को रिप्रेजेंट करती है। उसके अलावा आइए बात कर लेते हैं एबायोटिक फैक्टर्स के बारे में। देखिए अगर मेजर एबायोटिक फैक्टर्स के बारे में बोलें तो ये सभी नॉन लिविंग होते हैं, जैसे आपकी विंड हो गई, sunlight, soil, temperature, atmosphere, water, soil, ये सभी आपके क्या हो गए, एबायोटिक फैक्टर। ये कहीं ना कहीं आपके एनवायरनमेंट को शेप करते हैं और पार्ट है आपके इकोसिस्टम का भी। आइए अब एक एक करके बात कर लेते हैं इन एबायोटिक फैक्टर्स के बारे में। सबसे पहले हम बात करते हैं टेम्परेचर के बारे में। देखिए ये जो आपका टेम्परेचर है ना, यहां पे आपको याद रखना है कि ये किसी भी ऑर्गेनिज्म के मेटाबॉलिक रेट या आप कह सकते हैं एक्टिविटी या फिजियोलॉजिकल फंक्शंस को इंपैक्ट कर सकता है। फॉर एग्जांपल आपने सुना होगा यूरिथर्मल, ये वो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर को कहीं ना कहीं सहन कर सकते हैं। उसके अलावा आपके आते हैं स्टेनोथर्मल, अब ये वो ऑर्गेनिजम्स हैं जो छोटी सी लिमिट में ही रह सकते हैं टेम्परेचर की। उसके अलावा टेम्परेचर के बेसिस पे हम दो तरह के और एंजाइम देखते हैं। एक होते हैं आपके एक्टोडर्मल, अब ये आपके कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स होते हैं।
दूसरे होते हैं आपके एंडोथर्मल। अब ये एंडोथर्मल कौन से होते हैं? जो वार्म ब्लडेड होते हैं आपके। अब अगर बात की जाए टेम्परेचर की तो ये ग्रोथ पे इंपैक्ट करता है, रिप्रोडक्शन पे, सेक्स रेशियो पे, डिस्ट्रीब्यूशन पे, कलर पे, बिहेवियर, इन सभी चीजों पे ये इसका इंपैक्ट देखने को मिल सकता है। आइए अब बात करते हैं वाटर के बारे में। जो आपके प्लांट्स पानी में मिलते हैं उन्हें कहते हैं हम हाइड्रोफाइट्स, जो टेरेस्ट्रियल पार्ट पे मिलेंगे उन्हें कहते हैं हम मीजोफाइट्स, जो ड्राई एरिया में जैसे कैक्टस हो गया आपका, इसे कहते हैं हम जीरोफाइट्स, जो आपको ड्राई और एरिड कंडीशन में देखने को मिलते हैं। इनमें आप ये देखेंगे कि वाटर की अब्जॉर्प्शन रेट अच्छा खासा होता है और इवेपोरेशन वाटर का थोड़ा कम रहता है यहाँ पे। इसके अलावा हेलोफाइट्स भी होते हैं जो सॉल्ट टॉलरेंट आपके प्लांट्स होते हैं, जैसे मैंग्रोव्स वगैरह हो गया आपके। उसके अलावा इन मैंग्रोव्स में एक खास टाइप की आपको रूट देखने को मिलती है जो सरफेस से ऊपर निकली होती है, ताकि स्वैम्पी एंड डैम कंडीशन में जहां पर आपके पानी खड़ा हुआ है वहां पे भी आपकी रूट के थ्रू ये ऑक्सीजन को ले सके। अब इसके अलावा बात कर लेते हैं सैलिनिटी की भी। अब जो ऑर्गेनिज्म आपके ज्यादा सॉल्टी कंडीशन में रह सकते हैं जैसे समुद्र वगैरह में, तो इन्हें कहते हैं हम यूरीहेलाइन। इसके अलावा स्टेनोहेलाइन वो ऑर्गेनिज्म है जो सॉल्ट में रह तो सकते हैं, बट अगर सॉल्ट कंटेंट कुछ ज्यादा हो गया तो भी ये सर्वाइव नहीं कर पाएंगे और कम हुआ तो भी ये सर्वाइव नहीं कर पाते हैं। कैटाडॉर्मस स्पीसीज जो पैदा तो होते हैं सी वाटर में, लेकिन अपना जीवन व्यतीत करते हैं फ्रेश वाटर में। इसके बाद ये वापस आ जाते हैं सी वाटर में जब इनका अंतिम समय आता है। उसके अलावा यहां पे आपको एक और स्पीशीज का नाम याद रखना है, एनाडॉर्मस। अब ये वो स्पीशीज हैं जो पैदा तो फ्रेश वाटर में होती हैं, बट अपना जीवन काल कहां पर व्यतीत करते हैं? सी वाटर में, और ये बाद में वापस आ जाती हैं आपकी फ्रेश वाटर में। अब यहां पे आपको एक चीज मैं और बताना चाहूंगा, आपने शायद कैंगरू रैट के बारे में सुना होगा। एक समय में इनकी पॉपुलेशन बहुत ज्यादा डिक्रीज कर रही थी, डिक्लाइन कर रही थी, तो उस समय ये काफी न्यूज में रहे थे। ये बिल्कुल आपको ड्राई एरिया में मिलते हैं ऑस्ट्रेलिया वाले, और ये पानी बिल्कुल भी नहीं पीते हैं, तो इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। कुछ एनिमल्स आपको ऐसे भी मिल सकते हैं। अब बात कर लेते हैं लाइट की। अब यहां पे आपको याद रखना है कि प्लांट्स बहुत ज्यादा डिपेंडेंट हैं लाइट के ऊपर, जैसे उनकी फोटोसिंथेसिस इसके ऊपर डिपेंड करती है, उनकी ग्रोथ, ट्रांसपीरेशन, जर्मिनेशन और इवन उनकी मूवमेंट भी इसी के ऊपर डिपेंड करती है। अब यहां पे मैं आपसे कुछ अलग-अलग टर्म्स के बारे में बात करूंगा। जैसे आपको पता होना चाहिए फोटोब्लास्टिक सीड्स कौन से होते हैं जो आपके सेंसिटिव हो लाइट को। अब ये पॉजिटिवली भी सेंसिटिव हो सकते हैं, जैसे लाइट पड़ने से इनको पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ता हो इनके ऊपर, या ये नेगेटिव फोटोब्लास्टिक भी हो सकते हैं जहां पे इनके ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा अगर सनलाइट पड़ जाती है। इसके अलावा आपको याद रखना है एक टर्म होती है फोटोनेस्टी। अब ये वो फ्लावर हैं जो आपके रिस्पॉन्ड करते हैं लाइट और डार्कनेस को।
अब एक आपके प्लांट्स होते हैं नेक्टी नास्टी। अब ये कौन से प्लांट होते हैं? देखिए ये अपनी डार्कनेस में लीफ को फोल्ड कर लेते हैं, तो ये कुछ इस तरह के होते हैं। अब अगली टर्म है हमारी हेलियोफाइट। अब ये वो हैं जो प्लेंटी ऑफ सनलाइट में रहते हैं, मतलब इन्हें बहुत ज्यादा सनलाइट चाहिए होती है। जैसे आपने ट्रॉपिकल फॉरेस्ट देखे हैं, अब या आप रेन फॉरेस्ट की बात करें, इन जंगलों में पेड़ों की ऊंचाई बहुत ज्यादा होती है, तो यहां पे इन्हें सनलाइट बहुत ज्यादा मिलेगी। तो जैसे बनियन ट्री है, आपका ये एग्जाम्पल है हेलियोफाइट का। उसके अलावा दूसरी टर्म है आपकी सियोफाइट, जो कम लाइट में रहते हैं। अब जैसे यहां पर ही मैं आपको एग्जांपल देता हूं कि रेन फॉरेस्ट में आपने देखा होगा नीचे हर्ब्स या स्क्रब्स पैदा होती हैं, तो इनको इतनी लाइट नहीं मिल पाती है, तो इस तरह के प्लांट्स आपके इस कैटेगरी में आ जाते हैं। इसके अलावा लाइट के बेसिस पे हम एनिमल्स को भी कैटेगराइज करते हैं। अब जैसे कुछ एनिमल्स होते हैं आपके जो एक्टिव रहते हैं दिन के टाइम पे, कुछ आपके नाइट के टाइम पे एक्टिव रहते हैं, और कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो अर्ली मॉर्निंग में ज्यादा एक्टिव होते हैं। उसके अलावा कुछ एनिमल्स ऐसे भी होते हैं जो आपके सनसेट के टाइम पे ज्यादा एक्टिव होते हैं। अब जैसे आपके वेस्पेरल हैं, ये डस्क के टाइम पे एक्टिव रहेंगे, ऑरोरल आपके अर्ली मॉर्निंग के टाइम पे, नॉक्टर्नल आपके नाइट के टाइम पे और डायर्नल आपके डे के टाइम पे। इसके अलावा एक्वेटिक हैबिटेट पे अगर लाइट के इंपैक्ट की बात करें तो यहां पे आप अलग-अलग जोन में डिवाइड कर सकते हैं वाटर को। जैसे पहला आता है आपका लिटोरल जोन, जहां पे आपकी डेप्थ ज्यादा नहीं होती पानी की और यहां पे आपकी सनलाइट एंटर कर सकती है। मान लीजिए जो आपके कोस्टल एरियाज हैं जहां पे आपको कॉन्टिनेंटल शेल्फ वाला इलाका देखने को मिलता है, तो उन एरिया को हम क्या कह देते हैं, लिटोरल जोन। उसके बाद आता है लिमेंटिक जोन, जहां पे आप ओपन वाटर में हैं, यहां पे आपकी अमाउंट ऑफ सनलाइट और ऑक्सीजन दोनों डेप्थ के साथ डिक्रीज होती हैं। उसके अलावा एफोटिक जोन भी होता है जिसे हम प्रीफॉन्डल भी बोलते हैं। ये वो जोन है जो आपके फोटिक जोन के नीचे आते हैं। मतलब फोटिक जोन तो वो होते हैं जहां पे आपकी लाइट मिल जाती है, लिटोरल फोटिक जोन, ठीक है जी। इसके नीचे आपको लाइट नहीं मिलेगी। जैसे मान लीजिए एक एरिया है, ये आपका पानी है, थोड़ा एग्जांपल कहीं और लेते हैं, यहां पे लेते हैं। अब ये आपका पानी है, इस एरिया में आपकी सनलाइट एंटर कर पा रही है पानी में। अब इसके नीचे यहां पे आपका पानी ऐसा है जहां पे लाइट नहीं एंटर कर रही है, तो इसे हम एफोटिक जोन कहते हैं। अब एक होता है आपका बेनेथिक जोन। ये बेनेथिक जोन वो है जो आपको क्रस्ट के आसपास मिलता है, जैसे कॉन्टिनेंटल क्रस्ट के आसपास। यहां पर लाइट बिल्कुल भी पेनिट्रेट नहीं कर पाती है। यहां पे जो आपको एनिमल स्पीशीज मिलती है दैट इज क्रस्टेशियन।
इसके अलावा अगला मेजर आपका एबायोटिक फैक्टर है सॉइल। अब यहां पे आपको याद रखना है कि सॉइल सबके लिए इंपॉर्टेंट है, इस वजह से इसे हम कई बार एडेफिक फैक्टर भी बोल देते हैं। अब ये जो आपकी सॉइल है, आपने ज्योग्राफी में पढ़ा होगा, अलग-अलग होराइजन में डिवाइडेड है, जैसे आपका O horizon, A horizon, B horizon और इसी तरह करके आपके और भी होराइजन होते हैं। तो इनके बारे में तो आपने ज्योग्राफी में पढ़ा ही होगा। अब जब ये आपके होराइजन सभी एक साथ होते हैं तो इन्हें हम कह देते हैं सॉइल प्रोफाइल। अब यहां से हमें सॉइल की कॉम्पोजिशन के बारे में पता लगता है, ग्रेन साइज के बारे में पता लगता है, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी, किस तरह का पीएच लेवल है, किस तरह की मिनरल कॉम्पोजिशन है, इन सभी के बारे में पता लगता है। अब ये जो आपके एनिमल्स हैं या प्लांट्स हैं, ये किस तरह से इन एबायोटिक फैक्टर को रिस्पॉन्ड करते हैं, आइए इसे समझते हैं। देखिए, मेनली तीन कैटेगरी में हम डिवाइड करते हैं। पहला होता है रेगुलेट, दूसरा होता है माइग्रेशन और तीसरा आपका रेजिस्टेंस। तो इन तीनों के बारे में आइए एक एक करके पढ़ते हैं। सबसे पहले जानते हैं रेगुलेशन के बारे में। देखिए, आपने सुना होगा होम्योस्टेसिस। ये वो ऑर्गेनिजम्स हैं या एनिमल्स हैं जो इंटरनल और एक्सटर्नल चेंज के साथ अपने आप को एडजस्ट कर लेते हैं। उसके अलावा ऑस्मो रेगुलेशन होती है एक चीज, जहां पर आप सॉल्ट और वाटर को बैलेंस करने की कोशिश करते हैं। आपने आरओ सुना होगा ना, रिवर्स ऑस्मोसिस के ऊपर जो वर्क करता है, तो वैसा ही कुछ ऑस्मो रेगुलेशन में होता है। आपकी बॉडी के अंदर जैसे सॉल्ट कंटेंट और वाटर कंटेंट को बैलेंस करने की कोशिश की जाती है यहाँ पे। तीसरे हैं आपके थर्मो रेगुलेशन। अब इसमें जो ऑर्गेनिजम्स या एनिमल्स आते हैं वो अपनी बॉडी टेम्परेचर को कहीं ना कहीं रेगुलेट कर सकते हैं एक सर्टेन बाउंड्री के अंदर। उसके अलावा नेक्स्ट टाइप आ जाता है आपका माइग्रेशन। अब माइग्रेशन में आपको दो चीजों के बारे में पता होना चाहिए। पहले है आपके ड्रॉट इन्वेडर, या तो उनकी जो लाइफ है वो बहुत शॉर्ट होगी या वो डॉर्मेंट स्टेट में चले जाएंगे। डॉर्मेंट स्टेट वो होती है जहां पे कोई जानवर आपका कुछ टाइम के लिए सोने चला जाता है। अब डॉर्मेंट स्टेट अगर आपको नहीं समझ में आती तो मैं आपको यह बता दूं, जैसे आपने ग्रास देखी होगी, गर्मियों के समय में जब बहुत ज्यादा गर्मी पड़ रही होती है तो आपको ग्रास बहुत कम देखने को मिलती है और दिखती भी है तो सूखी सूखी सी घास होती है। बट जैसे ही आपकी बारिश आती है, ये जो आपके ग्रासेस होती हैं फिर से लश ग्रीन हो जाती है। तो इस स्टेट को हम कहते हैं डॉर्मेंट स्टेट। उसके अलावा आपको विंटर माइग्रेशन भी देखने को मिलता है। अब ये आपको एनिमल्स, बर्ड्स और रेप्टाइल्स में ज्यादा देखने को मिलता है। अब जैसे आपने सुना होगा कि केओलादियो नेशनल पार्क है जो हमारा भरतपुर में, वहां पर बहुत सारे आपके साइबेरिया से पक्षी उड़ के इंडिया में आते हैं। अब ये आपके वो पक्षी होते हैं जो हाइबरनेशन में नहीं जा सकते। अब इसके बाद आते हैं आपके रेजिस्टेंस कैटेगरी। अब बात की जाए रेजिस्टेंस की तो यहां पे आपका पहला कॉन्सेप्ट है डॉर्मेंसी।
अब यहां पे जो आपके प्लांट या एनिमल्स हैं ना, वो इनएक्टिव हो जाते हैं, या आप ये कह सकते हैं कि अपने मेटाबॉलिक रेट को कुछ हद तक कम कर लेते हैं, जिसके वजह से वो हार्श पीरियड को भी सर्वाइव कर पाते हैं। अब यहां पे मैं आपको एग्जांपल दूंगा फिर से एक बार ग्रास का, जो कुछ समय के लिए अपने आप को इनएक्टिव कर लेती है ताकि जो हार्श गर्मी का पीरियड है, समर का पीरियड है, वो उसको निकाल सके। इसके बाद हाइबरनेशन आपने अमूमन सुना होगा, जैसे पोलर बियर है, जब बहुत ज्यादा ठंड पड़ती है तो वो हाइबरनेशन में चले जाते हैं। अब यहां पर भी एडवर्स वेदर कंडीशन को या फूड की कमी को दूर करने के लिए हम फिजियोलॉजिकल चेंज देखते हैं, जहां पर वो अपनी बॉडी टेम्परेचर को कम कर लेते हैं या अपने मेटाबॉलिक रेट को थोड़ा स्लो कर लेते हैं। अब यहां पे आपको याद रखना है कि हर हाइबरनेशन आपकी डॉर्मेंसी का टाइप है, बट हर डॉर्मेंट स्टेट आपकी हाइबरनेशन का टाइप नहीं है। मतलब अगर ये आपकी डॉर्मेंसी है, इसके अंदर ये हाइबरनेशन एक छोटा सा टुकड़ा है। उसके अलावा डायापॉज आपका एक फिनोमिना है, जहां पर जो आपके एनिमल्स हैं ना, वो डॉर्मेंसी में जाते हैं। अब ये जो अपना रिस्पॉन्स है इसको थोड़ा डिले कर देते हैं यहां पे। उसके अलावा एस्टिवेशन एक ऐसा फिनोमिना है जहां पर समर में कुछ एनिमल्स आपके डॉर्मेंट कंडीशन में या हाइबरनेशन में चले जाते हैं। अब यहां पे ये क्या करते हैं, अपने जो मेन एक्टिविटीज हैं उनको कहीं ना कहीं कम करने की कोशिश करते हैं, अपने एनर्जी को कंजर्व करते हैं और बॉडी को स्टेबलाइज करने की कोशिश करते हैं। अब ये जनरली आपको एरिड कंडीशन में देखने को ज्यादा मिलता है। अब डॉर्मेंसी तो आपको रेप्टाइल्स में भी देखने को मिलती है, तो इसे हम कह देते हैं ब्रूमेशन। अब यहां पे जो आपके रेप्टाइल्स हैं, अब बात की जाए जैसे आपकी छिपकली है या आपने कॉर्किले सुने होंगे जो अपने कलर बदलते हैं गिरगिट, तो वो जो है आपके ऑटम के टाइम पे, मतलब लेट ऑटम स्टेज में कहीं ना कहीं डॉर्मेंसी में चले जाते हैं या हाइबरनेशन आप बोल सकते हैं। ये सिर्फ तभी उठते हैं जब इन्हें प्यास लगी हो, अदरवाइज ये सोते ही रहते हैं। तो ऐसी स्टेट को हम क्या कह देते हैं, ब्रूमेशन। अब हमें समझना चाहिए कि किस तरह से आपकी एक स्पीशीज डेवलप होती है, क्या बेसिक प्रिंसिपल्स हैं इसके पीछे। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हम इंसान जो हैं वो बंदर की प्रजाति से आए हैं। मतलब पहले जो हमारे पूर्वज हुआ करते थे शायद बंदर थे और उनसे हम इवॉल्व करके आज की जनरेशन में ह्यूमन के नाम से जाने जाते हैं। अब यहां पे अगर हम बात करें तो उनमें और हम में क्या डिफरेंसेस हैं। देखिए, उनकी पूंछ हुआ करती थी, वो थोड़ा झुक के चला करते थे, वो दोनों पैरों पे सटीक तरीके से खड़े नहीं हो पाते थे। तो कहीं ना कहीं हम over a period of time evolve करें। अब ये जो आपकी थ्योरी है, ये वैलिडेटेड थ्योरी दी किसने थी? अब ये थ्योरी दी थी 1859 में चार्ल्स डार्विन और अल्फ्रेड वेल्स ने।
अब कोई स्पीशीज इवॉल्व करती क्यों है? इसके पीछे एक ही कारण है कि भैया अपने आप को सर्वाइव करवाना। Over a period of time हम एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंगली अपने आप को एडजस्ट करते हैं ताकि आने वाले टाइम में भी हम खुद को मेंटेन कर सकें। अब जैसे अर्थ जब स्टार्ट हुई थी, उसके कई सालों बाद आपके बैक्टीरियाज फॉर्म हुए, वो आपके फर्स्ट फॉर्म ऑफ लाइफ है और आज तक वो एग्जिस्ट करते हैं, बट डायनासोर्स थे वो नहीं एग्जिस्ट करते। अब दोनों में फर्क क्या है? देखिए, bacteria over a period of time अपने आप को इवॉल्व करता रहा और जिसकी वजह से आज भी हम इन्हें देख पाते हैं। आइए अब बात करते हैं अडेप्टेशन की। देखिए, आप सभी को पता है कि जैसे एनवायरनमेंट में कुछ चेंज आता है तो आप अपने आप को अडेप्ट करने की कोशिश करते हैं। अब इसका मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। देखिए, यूपीएससी ने 2014-15 के आसपास csat इंट्रोड्यूस किया तो बहुत से एस्पिरेंट ने अपने आप को उस सिचुएशन के अकॉर्डिंग अडेप्ट करने की कोशिश की ना। कईयों को इस चीज से प्रॉब्लम भी थी। ऑल्दो यूपीएससी ने बाद में इसे क्या कर दिया कि आपको सिर्फ पासिंग मार्क्स लेने, बट कुछ ना कुछ चेंजेस तो आए ना एनवायरनमेंट में। अब किस तरह से आप उन सिचुएशन में अपने आप को सर्वाइव करवाने के लिए अडेप्ट करते हो, दैट इज अडेप्टेशन। अब जो यहां पर चेंजेस आते हैं अडेप्टेशन के दौरान, ये एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में भी ट्रांसफर हो सकते हैं। अब देखिए, यहां पे आपको एक चीज समझनी होगी। आप मान लीजिए एक चीज है, आपके एनवायरनमेंट में टेम्परेचर एकदम से बढ़ता है। अब क्या होता है कि आपकी बॉडी उसके अकॉर्डिंग एडजस्ट करने लग जाती है। अब over a period of time आपकी बॉडी इस गर्म टेम्परेचर को भी सहन कर पा रही है, दैट इज अडेप्टेशन। अब अडेप्टेशन की वजह से यहां पर जो जीन्स जनरेट हो रहे हैं वो जीन्स आगे आने वाली जनरेशन में भी ट्रांसमिट हो जाएंगे। तो इसी को आगे चलकर हम क्या कह देंगे, इवॉल्व करना। तो एक चीज समझ के चलना कि फर्स्ट स्टेप अडेप्टेशन है और इसके बाद इवॉल्वेशन। अब अडेप्टेशन तो आपको समझ में आ गया, आइए जानते हैं वेरिएशन क्या होता है। अब यहां पे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं जिससे ये आपको काफी क्लियर हो जाएगा। देखिए, आपने अफ्रीका के चीता के बारे में सुना होगा, एशिया के भी चीता के बारे में सुना होगा। अब दोनों में फर्क क्या है? है तो दोनों चीता, बट क्या दोनों में कुछ फर्क है? देखिए, मैं आपको एक चीज समझाता हूं कि कई बार सेम स्पीशीज दो अलग-अलग एनवायरनमेंट में जब ग्रो अप करती हैं, देखिए ज्योग्राफिकल बैरियर आ गया ना बीच में, एशिया आपका अलग जगह है, थोड़ा बीच में वाटर बॉडीज वगैरह आ गई, अफ्रीका अलग है। तो over a period of time इनमें आप देखेंगे कि कुछ जीन्स आपके ऐड हो गए या डिलीट हो गए, तो ये एक दूसरे से क्या हो गए, बिल्कुल अलग हो गए। तो ये जो चीता है जो अफ्रीका में मिलते हैं और जो एशिया में मिलते हैं, इनमें क्या देखने को मिल गया हमें, वेरिएशन।
अब अगर आपको अभी भी ये चीज समझ में नहीं आ रही तो आप गूगल कर लीजिए, आपको एशियाटिक लॉयंस और अफ्रीकन लॉयंस में फर्क समझ में आ जाएगा। अब दोनों में आप साइज का भी डिफरेंस देखेंगे और वेट का भी डिफरेंस देखेंगे। उसके अलावा कलर वगैरह का भी थोड़ा बहुत फर्क मिल सकता है। अगर हम बात करें वेरिएशन क्या है, तो यहां पे आपके कुछ जीन्स या तो ऐड हो जाते हैं किसी स्पीशीज में या डिलीट हो जाते हैं, और इसकी वजह से इंडिविजुअल जो सेम स्पीशीज के थे उनमें वेरिएशन देखने को मिल जाता है। अब ये क्लाइमेट के कारण भी हो सकता है, ज्योग्राफिकल बैरियर के कारण भी हो सकता है और म्यूटेशन के कारण भी हो सकता है। बट ये ओवरनाइट नहीं होता, it will take some time, मतलब हजार, दो हजार, दस हजार साल बाद होता है ये। उसके अलावा आपको पता होना चाहिए स्पेशिएशन क्या होता है। देखिए, ये वो प्रोसेस है जिससे नई स्पीशीज आपकी फॉर्म होती है और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट रोल है आपका इवॉल्व करने का, जिसकी वजह से आपकी कोई स्पीशीज डेवलप होती है। अब अगर हम इवॉल्व नहीं करते तो आज के दिन में शायद हम भी जंगलों में ही घूम रहे होते। तो कहीं ना कहीं ये इवॉल्व होने की वजह से होमोसेपियन स्पीशीज बनी है। उसके अलावा यहां पर एक और चीज भी है जो मेजर रोल प्ले करती है, ज्योग्राफिकल आइसोलेशन। अब इस पॉइंट को समझाने के लिए मैं आपको एग्जांपल दूंगा ऑस्ट्रेलिया का। देखिए, आप सभी जानते हैं कि ऑस्ट्रेलिया बहुत सालों तक आइसोलेटेड रहा है और खासकर अगर हम एनिमल्स की बात करें तो एनिमल्स के लिए तो बहुत लंबे समय तक ये आइसोलेटेड रहा है। अब वहां पर जो आपको एनिमल्स की स्पीशीज मिलती हैं शायद आपको दुनिया के किसी और हिस्से में ना मिले। अब ऐसा कहने के पीछे मेरा कारण ये है क्योंकि देखिए आसपास आप देखेंगे बहुत ज्यादा पानी है उसके। ये मान लीजिए आपका ऑस्ट्रेलिया है और इसके आसपास आपका पैसिफिक ओशन का एरिया आ गया। अब दूर दूर तक कोई लैंड नहीं है, आपकी स्पीशीज को डेवलप होने के लिए एक पर्टिकुलर टाइम मिल गया। तो ये ज्योग्राफिकल आइसोलेशन भी एक कारण है स्पीशिएशन का। उसके अलावा आपको अभी भी ना समझ में आया हो तो आप हिमालयाज का एग्जाम्पल ले सकते हैं। अब हिमालयाज की वजह से कई बार आपके जो रेप्टाइल्स हैं जो आपको इंडिया में मिलते हैं वो चाइना या आप ये कह सकते हैं कि मेनलैंड एशिया में नहीं जा पाए। अब इसके पीछे कारण क्या है? देखिए, जो हिमालय है वो बैरियर बना, अब इसकी वजह से ये रेप्टाइल्स वगैरह जो थे आपके वो रेंगते हुए दूसरी साइड नहीं जा पाए और यही कारण है जिसकी वजह से आप देखते हैं कि कुछ स्पीशीज इंडिया में एंडेमिक ही हैं। आइए अब बात करते हैं म्यूटेशन की। अब देखिए, वैसे तो आप एक चीज मान के चलिए कि जो हमारी बॉडी है उसमें डीएनए एग्जैक्टली कॉपी होता है, मतलब जो आपके फादर का डीएनए है वो आपके अंदर कॉपी होगा, ठीक है जी, आपका डीएनए आपके बच्चों में कॉपी होगा और उनका आगे चलता जाएगा, ऐसे ही कॉपी होता हुआ। अब कई बार क्या होता है कि फोटोकॉपी मशीन में, मतलब ये जो आपका डीएनए रेप्लिकेट होता है, इस प्रोसेस में कई बार कुछ प्रॉब्लम आ जाती है। अब इस एरर की वजह से कुछ जीन्स में खराबी आ गई। अब इसको कह देते हैं म्यूटेशन। अब इस म्यूटेशन की वजह से आती है आपकी स्पीशीज के अंदर वेरिएशन।
अब मान लीजिए आपकी जो आपने व्हाइट टाइगर सुना है, देखिए टाइगर तो नॉर्मली सेम कलर का ही था, बट कुछ केसेस में जो आपके कलर पिगमेंट है वो अच्छे से एक्सप्रेस नहीं हो पाते, तो उस वजह से जो उसका केसरी कलर है, जो भी कलर होता है आपके टाइगर का, वो ढंग से दिखता नहीं है। इस म्यूटेशन के कारण से हमें एक नई प्रजाति सी लगती है ये व्हाइट टाइगर, बट एक्चुअल में ये टाइगर ही है, बट इसके जीन्स में कुछ म्यूटेशन हो रखा है या वेरिएशन है जिसकी वजह से ये अलग लगती है। अब उसके अलावा आपका एक प्रोसेस होता है नेचुरल सिलेक्शन। अब नेचुरल सिलेक्शन क्या होता है, जहां पर नेचर डिसाइड करता है कि कौन सी स्पीशीज रहेगी और कौन सी नहीं। अब ये मैकेनिज्म प्रपोज किया था डार्विन ने। अब नेचुरल सिलेक्शन में आपको ये समझना है कि नेचर में अगर कोई चेंज आता है, यानी आसपास के इन्वायरमेंट में कोई चेंज आता है, उसमें किस हिसाब से एक स्पीशीज रिएक्ट करती है या वो सर्वाइव कर भी पाती है कि नहीं, that is the process of natural selection. अब एक्सटिंक्शन क्या होता है, देखिए मान लीजिए जब किसी स्पीशीज का लास्ट जो ऑर्गेनिज्म था या इंडिविजुअल था वो भी मर जाए, तो उसके बाद हम कह देते हैं वो स्पीशीज क्या हो चुकी है, एक्सटिंक्ट हो चुकी है। ऑल्दो यहां पर दो चीजें होती हैं, एक्सटिंक्ट इन वाइल्ड भी होता है एक चीज, उसके बारे में भी हम पढ़ेंगे जब हम बायोडाइवर्सिटी टॉपिक को कवर कर रहे होंगे या हम आईयूसीएन की लिस्ट को देख रहे होंगे, क्योंकि वो कैटेगराइजेशन आपके आईयूसीएन की है, नेचर की नहीं। नेचर में या तो कोई प्रजाति मिलती है या बिल्कुल ही एक्सटिंक्ट हो चुकी है, अब चाहे वो एक इंडिविजुअल हो चाहे सौ। तो यही सब कुछ जानना जरूरी था आपको इन चीजों के बारे में। अभी हमने अडैप्टेशन की बात की थी, तो ये अडैप्टेशन कितने टाइप की होती है, आइए इसे भी समझ लेते हैं। देखिए कोई भी जो ऑर्गेनिज्म है वो सर्वाइव करने के लिए आसपास के इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अपने आप को बचाने की कोशिश करता है और इसी दौरान वो उस इन्वायरमेंट को अडैप्ट करने की कोशिश करता है। अब ये जो आपकी अडैप्टेशन है ये चार टाइप की हो सकती है। एक होती है मॉर्फोलॉजी अडैप्टेशन, जैसे आपने डेजर्ट प्लांट्स देखे, डेजर्ट प्लांट्स में आप क्या देखते हैं कि यहां पर जो आउटर लेयरिंग है वो काफी वैक्सी होती है, काफी थिक होती है। उसके अलावा यहां पर आपको स्टोमेटा बहुत छोटे देखने को मिलते हैं या बहुत ही मिनिमम देखने को मिलते हैं। उसके अलावा लीव्स की जगह पे आपको कांटे देखने को मिलते हैं। तो इस तरह की जो डेजर्ट या आप कह सकते हैं कि एरिड एरिया में एक प्लांट ने अपने आप को अडेप्ट करने की कोशिश करी है, that is your morphological adaptation. अब इसके बाद आपको एक और एग्जांपल देता हूं मैं यहां पे मॉर्फोलॉजिकल अडेप्टेशन का। आपने देखा होगा कि जनरली जो आपके पेंगुइन्स वगैरह हैं जो कोल्ड एरिया में रहते हैं, इनके हाथ पांव बहुत छोटे होते हैं।
अगर आप इनके हाथ देखें तो ज्यादा दूर तक नहीं जाते, इनके बॉडी जो पार्ट्स हैं उनका साइज थोड़ा छोटा रहता है। अब ऐसा क्यों? अब आपने देखा होगा कि पोलर बियर है तो इतना बड़ा, बट उसके हाथों का साइज इतना बड़ा नहीं है, कानों का साइज इतना बड़ा नहीं है। देखिए जितने बड़े कान या आपके हाथ होंगे, लिम्स होंगे, उतनी ही ज्यादा आप एनर्जी रिलीज करते हैं। तो हीट लॉस को कहीं ना कहीं मिनिमम करने के लिए यहां की जो आपकी स्पीशीज है उन्होंने अपने आप को अडेप्ट करने की कोशिश की, और जिसकी वजह से इनके जो लिम्स के साइज हैं वो छोटे हो जाते हैं। और इसी को हम क्या कह देते हैं, मॉर्फोलॉजिकल अडेप्टेशन। अब इसके बाद आती है आपकी फिजियोलॉजिकल अडेप्टेशन। अब मान लीजिए आप हायर एल्टीट्यूड पे जाते हैं। अब जब आप यूपीएससी क्लियर करेंगे तो आपको ना ट्रैकिंग के लिए लेके जाएंगे और वहां पे आपको लाइक काफी हाइट पे जाना होता है। तो कुछ लोगों को एल्टीट्यूड सिकनेस होती है, हाइट के साथ साथ ना उन्हें जैसे अच्छा सा फील नहीं होने लगता, मतलब वॉमिट का सा मन हो जाता है या कुछ ऐसा सा, या चक्कर आने लगते हैं, ऑक्सीजन की कमी महसूस होने लगती है। अब यहां पे जो आपकी बॉडी है ये क्या करती है, देखिए जैसे ही आप हायर एल्टीट्यूड पे जाते हैं तो आपको ऑक्सीजन की कमी लगती है। अब बॉडी इस चीज को अडाप्ट करने के लिए और ज्यादा आरबीसीज प्रोड्यूस करती है। अब ये जो आरबीसीज हैं यही तो आपकी ऑक्सीजन को कैरी करते हैं। अब क्योंकि आरबीसीज ज्यादा हो गई, क्योंकि ऑक्सीजन कम थी तो आरबीसी ज्यादा हो गई। अब क्योंकि आपकी आरबीसीज ज्यादा हो गए तो ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट जितनी थी बॉडी की हम उसे फुलफिल करने में कुछ हद तक कामयाब हो जाते हैं। तो यहां पर ये जो चेंज आया आपकी बॉडी में, देखिए आप अगर प्लेन एरिया में हैं तो ऑक्सीजन ज्यादा है, आरबीसीज नॉर्मल रहेंगे, बट जैसे ही आप हायर एल्टीट्यूड में गए ऑक्सीजन कम हो गई, आरबीसीज ज्यादा हो गए। तो इस तरह के चेंजेस जो होते हैं इसे आप क्या कह देते हैं, फिजियोलॉजिकल अडेप्टेशन। आइए अब बात करते हैं बायोकेमिकल अडेप्टेशन की। आप सभी ने सुना होगा कि जैसे जो ब्राउन स्किन होती है या ब्लैक स्किन होती है, जैसे हमारी सबकी ब्राउन स्किन है, तो हमारे बॉडी के अंदर मेलानिन मिलता है और ये आपको अंग्रेजों की यानी जो व्हाइट पर्सन हैं उनकी बॉडी में देखने को नहीं मिलता, जो खासकर यूरोप और आपके यूएसए वाले पार्ट में रहते हैं। अब अगर ये जैसे ज्यादा देर धूप में रहते हैं तो इन्हें सनबर्न या स्किन कैंसर जैसी बीमारियां हो सकती हैं। अब यहां पे ये अडेप्टेशन है, क्योंकि देखिए कुदरत को पता था कि हम इक्वेटर के आसपास रहते हैं और ये भैया इक्वेटर के दूर रहते हैं। अब जो इक्वेटर के दूर रहेगा तो आपकी सनलाइट क्या होगी, ज्योग्राफी में आपने पढ़ा होगा कि स्लांटेड रहेगी, इतनी इंपॉर्टेंट नहीं होगी आपकी सनलाइट। अब क्योंकि आपकी सनलाइट इतनी इंपॉर्टेंट नहीं होगी तो इन्हें मेलानिन की इतनी जरूरत नहीं थी। अब जो आपके इक्वेटर के आसपास जैसे ब्राजील में, अफ्रीका में, इंडिया में, साउथ ईस्ट एशिया में लोग रहते हैं, उनको मेलानिन की जरूरत थी ताकि उनको बचाया जा सके स्किन कैंसर से। तो इस वजह से ये अडेप्टेशन ही है जो बायोकेमिकल नेचर की है। उसके अलावा एक और एग्जांपल यहां पे दे रखा है, फुर्सत मिले तो आप इसे भी पढ़ सकते हैं।
अब बात करते हैं बिहेवियरल अडेप्टेशन की। अब आपको मगरमच्छ पता है, मगरमच्छ आपने जू में देखा होगा, कई बार वो मुंह खोल के धूप में पड़ा रहता है काफी काफी घंटों तक। तो वो मुंह खोल के क्या कर रहा होता है, मक्खियां खा रहा होता है। तो ऐसा तो नहीं है, क्योंकि मक्खियों से उसका पेट भरेगा भी नहीं। वो बेसिकली क्या करते हैं उस टाइम, उनकी बॉडी का अंदर का टेम्परेचर बहुत ज्यादा ठंडा हो चुका होता है, तो जिसकी वजह से उसे रेगुलेट करने के लिए वो धूप में सनबाथ लेते हैं। अब जब उनकी बॉडी का टेम्परेचर बहुत ज्यादा गर्म हो जाए तो या तो शेड में चले जाते हैं या पानी में चले जाते हैं। इस बात को आपको ध्यान में रखना है कि यह आपका किसका एस्पेक्ट है, बिहेवियरल अडेप्टेशन का। अब यहां पे आप सबको मेरे एक क्वेश्चन का जवाब देना है। देखिए क्वेश्चन ये है कि जो एनिमल्स अपने खुद के टेम्परेचर को, बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट कर लेते हैं, इस प्रोसेस को क्या कहते हैं और उन एनिमल्स को क्या कहा जाता है, और जो एनिमल्स ऐसा नहीं कर सकते उनको क्या कहा जाता है। देखिए यूपीएससी पर्सपेक्टिव से हो सकता है इतना इंपॉर्टेंट ना हो, बट फिर भी अगर कभी आपसे पूछा जाए तो आपको पता होना चाहिए, और अगर आपको नहीं पता तो आप गूगल सर्च करिए इसके बारे में, या आप कमेंट बॉक्स में चेक कर सकते हैं। आइए अब बात करते हैं प्रोडक्टिविटी की। अब कितने टाइम में आप कितना बायोमास जनरेट करते हैं, दैट इज प्रोडक्टिविटी. जैसे आप कितने टाइम में एक टॉपिक को कंप्लीट करते हैं, that is your productivity. But यहां पे हम बात कर रहे हैं कि मान लीजिए एक प्लांट है, हम सिर्फ अभी एक क्रूड एग्जांपल ले रहे हैं। ये जो पेड़ है ये एक समय में, मतलब मान लीजिए 100 साल में कितना बायोमास जनरेट कर रहा है, यानी ऑर्गेनिक मैटर कितना क्रिएट कर रहा है, इसी को हम कह देते हैं प्रोडक्टिविटी। अब यहां पे मैंने सिर्फ प्लांट की बात की है, तो यह है आपकी प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। जब हम सभी जानवरों की एक साथ प्रोडक्टिविटी को देख लेते हैं या काउंट करते हैं तो उसे कहते हैं हम इकोसिस्टम की प्रोडक्टिविटी। अब यहां पे हम सिर्फ और सिर्फ एक इकोसिस्टम के ऊपर फोकस कर रहे हैं। अब बायोस्फीयर में तो बहुत सारे आपके एरिया आ जाएंगे ना, तो इस वजह से आपके इकोसिस्टम को हम फंक्शनल और स्ट्रक्चरल यूनिट कहते हैं। अब ये जो आपका बायोमास है इसको हम एक्सप्रेस कैसे करते हैं, या आप ये कह सकते हैं प्रोडक्टिविटी, इसको हम एक्सप्रेस कैसे करते हैं, तो इसकी यूनिट है mass per unit volume per unit time. इसकी यूनिट है जैसे KG metre cube per unit time, जितना भी आप कह लीजिए 100 साल, 10 साल, 20 साल, जितना भी टाइम लगे उतना। अब वैसे तो मैंने आपको कहा कि यहां पर हम देखते हैं कि ऑर्गेनिक मैटर कितना जनरेट हुआ, बट यहां पे हम जनरली देखते हैं ड्राई ऑर्गेनिक मैटर, मतलब उसमें से हम मास निकाल देते हैं वाटर का, क्योंकि अब जैसे मान लीजिए मेरी बॉडी है, मेरी बॉडी में भी लगभग 70% क्या है, वाटर है, तो मैं उस वाटर को निकालने की कोशिश करूंगा यहां पे।
तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि जब भी आपसे ये कहा जाए कि प्रोडक्टिविटी एक इकोसिस्टम की निकालनी है तो आपको बायोमास लेना है। Biomass means organic matter, but यहाँ पे आप वाटर को इंक्लूड नहीं करेंगे। अब यहाँ पे आपको कुछ चीजें बताई गई हैं जैसे प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी। वैसे तो मैं आपको ये चीज बता चुका हूं, जैसे प्राइमरी प्रोडक्टिविटी वो है जहां पर आपके प्रोड्यूसर्स जैसे जो फोटोसिंथेसिस करते हैं उनसे जो आपका बायोमास जनरेट हो रहा है, दैट इज प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। अब ये जो आपकी प्राइमरी प्रोडक्टिविटी है दो टाइप की हो सकती है, एक होती है ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी और एक होती है net primary productivity. Basically gross और नेट में फर्क क्या है? देखिए, ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी में हम इंक्लूड करते हैं उस एनर्जी को भी जो प्लांट या मान लीजिए आपका जो आपका ऑर्गेनिज्म है अपने लाइफ टाइम में उसे यूज कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल अभी की बात करें, एक प्लांट है तो वो फ्रूट बेयर करने के लिए भी कुछ एनर्जी यूज कर रहा होगा, उसके खुद का मेटाबॉलिक रेट कुछ होगा, उसमें भी कुछ एनर्जी यूटिलाइज हो रही होगी। तो हम इस एनर्जी तो हम इस एनर्जी को भी इंक्लूड कर लेते हैं ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्ट में। वेरएज अगर बात की जाए नेट प्राइमरी प्रोडक्ट की, तो यहां पे आपको याद रखना है कि हम इस तरह की जो भी एनर्जी यूटिलाइज होती है उसे इंक्लूड नहीं करते हैं। तो that is gross and net का बीच का डिफरेंस। कहीं ना कहीं जो आप मान लीजिए पेड़ को चोट लगी है, आपने मान लीजिए कोई गाड़ी से उसे ठोक दिया, या आप कह लीजिए कि किसी लकड़हारे ने उसे काटने की कोशिश की है, तो वो अपने आप को रिकवर करने की भी कोशिश करेगा ना, तो वो एनर्जी वहां पर भी यूटिलाइज होगी, तो उस एनर्जी को हम नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी में इंक्लूड नहीं करते हैं। अब यहां पे आपको याद रखना है कि सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी क्या होती है। अब जो आपके कंज्यूमर्स हैं उनमें किस तरह से आपका बायोमास जनरेट हो रहा है, दैट इज सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी। अब यहां पे आपके हर्बीवोरस भी आ सकते हैं, कार्निवोरस भी आ सकते हैं और आपके डीकम्पोजर्स भी आ सकते हैं, मतलब सभी आ जाएंगे। अब आपको यह चीज ध्यान में रखनी है कि प्राइमरी में आपके सिर्फ ऑटोट्रॉप्स हैं और सेकेंडरी में बाकी बचे जो भी हैं आपके हर्बीवोरस, कार्निवोरस, डीकम्पोजर्स, वो सभी आ जाएंगे और उनमें किस तरह से आपका एनर्जी जनरेट होती है, दैट इज सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी। अब जब आप प्राइमरी प्रोडक्टिविटी को प्लस सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी को जोड़ देते हैं, that is productivity of ecosystem. और यहां पे आप एक चीज याद रखना कि प्राइमरी की तरह सेकेंडरी में भी आप ग्रॉस और नेट को देखते हैं, मतलब ये भी दो टाइप की हो सकती है। ग्रॉस मतलब जितनी उन्होंने उन्होंने एनर्जी जनरेट की और बाद में अपने मेटाबॉलिक एक्टिविटीज के लिए कितनी यूज कर ली उसे हम निग्लेक्ट कर देंगे, that is net secondary productivity. तो इस चीज को ध्यान में रखना।
अब यहां पे आपकी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको प्रीलिम्स में बहुत ज्यादा हेल्प कर सकते हैं, इन्हें आप ट्रिपल स्टार मार्क कर सकते हैं। देखिए जो आपके टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम है इसकी जो प्रोडक्टिविटी है वो ज्यादा होती है as compare to aquatic ecosystem. अब इसके पीछे कारण क्या है? देखिए जो आपका इक्वेटिक इकोसिस्टम है इन्हें इतनी लाइट नहीं मिल पाती। अब फोटिक जोन के बाद आपका जो एरिया है वहां पर लाइट नहीं पहुंचेगी तो प्रोडक्टिविटी क्या होगी, जीरो होगी, या आप कह लीजिए बहुत कम होगी। तो इस वजह से टेरेस्ट्रियल जो इकोसिस्टम है वहां पर लाइट आपकी बहुत ज्यादा मिलती है एज कंपेयर टू इक्वेटिक, और इस वजह से टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम की प्रोडक्टिविटी क्या है, ज्यादा है। अब बात कीजिए टेरेस्ट्रियल में भी कहां पर आपको सबसे ज्यादा प्रोडक्टिविटी देखने को मिल सकती है, तो that is tropical rain forest, जो आपको इक्वेटर के आसपास देखने को मिलते हैं, वहां पे आपको सबसे ज्यादा प्रोडक्टिविटी मिलेगी। अब अगर मैं आपको कहूं कि इक्वेटिक इकोसिस्टम में हमें सबसे ज्यादा प्रोडक्टिविटी कहां पर देखने को मिलेगी, दैट इज एस्टुरी, जहां पर आपका फ्रेश वाटर और सलाइन वाटर मिलता है। अब एक बार फिर से ये एक इकोटोन एरिया है, तो इस वजह से यहां पे प्रोडक्टिविटी क्या हो जाती है, ज्यादा हो जाती है। उसके अलावा कोरल्स, यहां पे भी आपको बहुत ज्यादा बायोडाइवर्सिटी देखने को मिलती है, क्योंकि कई बार इन्हें इक्वेटिक इकोसिस्टम का रेन फॉरेस्ट कहा जाता है। तो आप याद रखना कि कोरल्स की जो आपकी प्रोडक्टिविटी है वो बहुत ज्यादा हाई है, और इसके ऊपर यूपीएससी ने 2016-17 में क्वेश्चन भी पूछा हुआ है, तो इस चीज को याद रखना। अब सिमिलरली आपके जो मैंग्रोव्स हैं इनकी भी आपकी प्रोडक्टिविटी ज्यादा है, जैसे कि आपकी रेन फॉरेस्ट की है। अब अगेन ये क्या है, एक इकोटोन एरिया, तो जिसकी वजह से इसकी प्रोडक्टिविटी क्या होगी, ज्यादा होगी। तो यहां पे एक टर्म जो हम समझ सकते हैं दैट इज कि जहां पर भी आपको इकोटोन एरिया मिलेंगे वहां पर आपकी प्रोडक्टिविटी क्या हो जाएगी, ज्यादा हो जाएगी। उसके अलावा जो आपके ओपन ओशंस हैं या डेजर्ट्स हैं वहां पर प्रोडक्टिविटी आपको कम मिलेगी। अब ओशन में क्या होता है कि देखिए ओपन ओशन में आपके कुछ लेयर के बाद पानी के नीचे आपकी लाइट जाएगी नहीं, डीप में आपकी लाइट नहीं जाएगी। अब क्योंकि लाइट नीचे नहीं पहुंचेगी तो यहां पर फोटोसिंथेसिस वगैरह नहीं हो पाएगा, और इस वजह से यहां पर आप क्या देखेंगे, ज्यादा आपको लाइफ की पॉसिबिलिटी नहीं मिलेगी, खासकर उन एरियाज में जहां पर लाइट नहीं जा पाती। तो यही कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने हैं। देखिए जब से हम इकोलॉजी और इकोसिस्टम के बारे में पढ़ रहे हैं तो हम कहते हैं कि ये जो आपके लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं ये आपस में इंटरेक्ट करते हैं। तो आइए सबसे पहले ये समझते हैं कि ये आपस में इंटरेक्ट कैसे करते हैं और हम उसे किस तरह से देखते हैं। अब यहां पे पहला टाइप का इंटरेक्शन है आपका न्यूट्रलिज्म। देखिए यहां पे दोनों स्पीशीज के ऊपर किसी तरह का पॉजिटिव और नेगेटिव इंपैक्ट नहीं देखने को मिलता है।
अब यहां पे मैं आपको एक चीज बता देता हूं कि ये जो आपका न्यूट्रलिज्म है ये शायद ही एग्जिस्ट करता हो। अब ऐसी कोई भी इंटरेक्शन नहीं है जहां पर हमें कुछ पॉजिटिव या नेगेटिव ना दिखता हो, तो इस वजह से आपके इकोसिस्टम में रियल टाइम में हो सकता है कि एग्जिस्ट ना ही करते हो। अब यहां पे दूसरा आपका आता है कंपटीशन। अब यहां पे दोनों के लिए नेगेटिव है। मान लीजिए एक टाइगर है, एक लॉयन है, एक ही इकोसिस्टम में रह रहे हैं। अब दोनों को फूड के लिए कॉम्पीट करना पड़ेगा। अब अगर ऐसा होता है तो दोनों के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ सकता है। हो सकता है एक दिन लॉयन को खाना ना मिले, हो सकता है एक दिन आपके टाइगर को खाना ना मिले। तो इस वजह से कंपटीशन हमेशा दोनों स्पीशीज के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट करता है। उसके बाद दूसरा है आपका एमेंसलिज्म। अब यहां पे एक स्पीशीज के ऊपर आपके नेगेटिव असर पड़ता है और दूसरी के ऊपर आपका जीरो असर, मतलब कोई असर नहीं। अब इसका मैं आपको उदाहरण दूंगा। मान लीजिए एक बड़ा सा आम का पेड़ है, अब इसके बगल में मैं एक छोटा सा गुलाब का पेड़ उगाना चाहूं तो क्या ये गुलाब का पेड़ आपका उग पाएगा? अब क्योंकि सनलाइट तो ज्यादातर ये बड़ा पेड़ ले लेगा। अब मान लीजिए इस साइड से सन आता है तो सनलाइट तो ज्यादातर इसने ब्लॉक कर ली। अब यहां पर इस पेड़ के लिए तो सिर्फ छाया रह गई। तो आप अमूमन देखेंगे कि जो आपका प्लांट होते हैं, बड़े-बड़े पेड़ होते हैं, उनके नीचे आपको ना तो ज्यादा घास मिलती है और कई बार छोटे-मोटे पेड़ भी नहीं मिलते हैं यहाँ पे। तो इसके पीछे कारण क्या है कि एक के ऊपर तो कोई इंपैक्ट नहीं है इस चीज का, बट दूसरे के ऊपर इस चीज का नेगेटिव इंपैक्ट है। तो ये कहीं ना कहीं आपका एमेंसलिज्म का एग्जाम्पल है। उसके अलावा तीसरा है आपका पैरासाइट। अब पैरासाइटिज्म क्या होता है? अब आपको पता होगा कि आपके पेट में बचपन में मम्मी कहते थे कि भी पेट में कीड़े होंगे, इस वजह से तेरा पेट दुख रहा है, तो मीठा ज्यादा ना खाया कर। अब पैरासिटिज्म में क्या होता है कि यहां पे जो आपकी स्पीशीज है वो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में है दूसरी स्पीशीज के साथ। वो उसे हार्म कर रही है, होस्ट की बॉडी को हार्म कर रही है, बट वो उसके ऊपर डिपेंडेंट भी है, वो उसे मारना नहीं चाहती। Over a long period of time हो सकता है कि उसकी डेथ हो जाए होस्ट की, बट उसकी इंटेंशन नहीं है क्योंकि वो खुद भी उसके ऊपर उतनी ही डिपेंडेंट है। जब आपके बचपन में पेट में दर्द हुआ करता था तो आपको टेप वॉर्म का आपने नाम सुना होगा, कहते हैं पेट में कीड़े होते हैं, तो ये टेप वॉर्म मिल सकती थी। तो ये जो टेप वॉर्म है इसके ऊपर यहां पर पॉजिटिव इंपैक्ट है और हमारी सेहत के ऊपर यहां पे क्या है, नेगेटिव इंपैक्ट। तो इस तरह के जहां पर आपकी बॉडी के ऊपर कोई और पैरासाइट डेवलप करता है तो इसे हम कह देते हैं पैरासिटिज्म। चौथी इंपॉर्टेंट टर्म है यहां पर प्रेडेशन। अब इसके बारे में तो आपने सुना ही होगा, प्रे एंड प्रेडेशन के बारे में। मैं आपको एग्जांपल देता हूं, एक जगह चीते का और एक जगह हिरन का।
अब मान लीजिए जो चीता है उसको यहां से क्या मिल रहा है, शिकार मिल रहा है, खाना मिल रहा है, पॉजिटिव असर। अब बेचारे हिरन की तो जान जा रही है, तो नेगेटिव इंपैक्ट। अगर बात की जाए प्रेडेशन और पैरासिटिज्म में क्या फर्क है, तो मैं आपको बता दूं कि प्रेडेशन में आप जो ऑर्गेनिज्म है दूसरा उसको मारते हैं एट ए टाइम, इंस्टेंटली मार देते हैं, और पैरासिटिज्म में ऐसा नहीं होता, वो over a long period of time देखने को मिलता है हमें। उसके अलावा प्रेडेटर्स इसलिए भी जरूरी है ताकि हम मेंटेन कर सके स्पीशीज की डाइवर्सिटी को, और इकोलॉजिकल बैलेंस मेंटेन करने के लिए भी प्रेडेशन बहुत जरूरी है। आइए अब बात करते हैं कमेंसलिज्म की। अब यहां पे आपको एक स्पीशीज पे पॉजिटिव इंपैक्ट देखने को मिल रहा है और दूसरी को कोई असर नहीं हो रहा है। अब यहां पे आप एग्जांपल ले सकते हैं, आपने जैसे टेक्निकली तो इतना ज्यादा बढ़िया नहीं है, बट फिर भी काफी कारगर एग्जांपल है। आपने अपने गांव के आसपास कई बार देखा होगा कि भैंस घास चर रही होती है, तो उसके आसपास आपको बहुत सारे बगुले ऐसे मिलते हैं। अब ऐसा क्यों? देखिए, भैंस को उनके होने या ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ता, बट बगुले को भैंस के होने से बहुत फर्क पड़ता है। अब जब भी भैंस घास खाएगी तो वो जमीन को उखाड़ेगी, मतलब वो घास को खींचेगी तो जमीन उखड़ेगी, उसके पैरों से भी उखड़ेगी। अब उससे जो जमीन के नीचे कुछ इंसेक्ट्स वगैरह होते हैं वो सरफेस पे आ जाते हैं। अब ऐसे में ये जो बगुले हैं इन इंसेक्ट्स को खा सकते हैं, तो यहां पर बगुले को क्या मिल रहा है, पॉजिटिव इंपैक्ट, और दूसरी स्पीशीज के ऊपर कोई ना इंपैक्ट है ना कुछ। अब आखिरी है आपका म्यूचुअलिज्म, ऑल्दो ये इसी का सब पार्ट है प्रोटोकॉपरेशन, हम दोनों को देखेंगे। अब म्यूचुअलिज्म के लिए मैं आपको एग्जांपल देता हूं लेगुमिनस प्लांट्स का। देखिए, इनके लेगुमिनस प्लांट्स के जो रूट्स हैं उसके अंदर हमें मिलते हैं नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया। अब यहां पर इन दोनों को आपस में इंटरेक्शन से बेनिफिट है, तो इस तरह के जो इंटरेक्शन है इसे हम क्या कह देते हैं, म्यूचुअलिज्म। अब यहां पे आपको एक और चीज मैं बताना चाहूंगा, जैसे कमेंसलिज्म है, म्यूचुअलिज्म है, इन सभी में आपकी जो इंटरेक्शन है सिर्फ पॉजिटिव है या जीरो है। तो इस तरह के आपकी जितनी भी इंटरेक्शन होंगी जहां पर पॉजिटिव हो या जीरो हो उसको हम कह देते हैं पॉजिटिव इंटरेक्शन। वेरएज जहां पर एक भी नेगेटिव मिला, जैसे प्रेडेशन हो गया, पैरासिटिज्म हो गया, आपका अमेंसलिज्म हो गया या कंपटीशन हो गया, इसे हम कह देते हैं नेगेटिव इंटरेक्शन। इसके अलावा एक और चीज भी होती है सिम्बायोटिक रिलेशनशिप, आइए उसे भी समझ लेते हैं। अब ये जो आपका सिम्बायोसिस है ये दो वर्ड से बना है, ग्रीक वर्ड से, जिसका मतलब होता है विद एंड लिविंग। अब यहां पे आप देखेंगे कि दो स्पीशीज के बीच में आपको रिलेशनशिप देखने को मिलता है। अब ये अलग-अलग टाइप के हो सकते हैं, जैसे म्यूचुअलिज्म, दोनों को बेनिफिट हो रहा है, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप कह देते हैं इसे भी। जैसे कमेंसलिज्म है आपका, जहां पर एक स्पीशीज को बेनिफिट हो रहा है और दूसरी को कोई असर नहीं हो रहा। उसके अलावा पैरासिटिज्म, ये भी एक तरह का सिम्बायोटिक ही रिलेशनशिप है। कंपटीशन, ये भी एक तरह का सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है। प्रेडेटरी या प्रेडेशन, ये भी एक तरह का सिम्बायोसिस रिलेशनशिप है।
फर्क इसमें सिर्फ इतना है, यहां पे एक स्पीशीज को नुकसान देखने को मिलता है। आज के लेक्चर में इतना ही। कल के लेक्चर में हम इकोलॉजिकल सक्सेशन के बारे में पढ़ेंगे, इकोलॉजिकल पिरामिड्स के बारे में पढ़ेंगे और साथ के साथ हम जानेंगे various type of nutrient cycles को, जहां पर हम गैशियस और सेडिमेंट्री दोनों साइकिल्स को कल के लेक्चर में कवर करेंगे। तो आज के लेक्चर में इतना ही, धन्यवाद।